Hey everyone, welcome to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma, आप लोगों के लिए डे थ्री Indian polity के PODCAST के साथ, जहां पर आप सब लोग मेरे साथ अपनी indian polity की बहुत प्यारी किताब m lakshmikant को कवर कर रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोगों को मेरी आवाज़ क्लियरली पहुंच रही होगी आप सबके कानों में। जल्दी से बता दो कि सर आवाज़ एकदम टनाटन आ रही है। कैसे हो आप सब लोग, क्या हाल चाल है? और पिछली जो हमारी दो क्लासेस थी, पिछले जो दो सेशन थे, वो आप सब लोगों ने कवर कर लिए होंगे। कैसे हो? टनाटन है? Good evening everyone, good evening guys. और लेट एवरीवन ज्वाइन। सब लोग I think थोड़ा सा धीरे धीरे जुड़ रहे हैं, बट जुड़ जाएंगे। गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के सेशन में। दोस्तों, आपने कहावत सुनी होगी ना, करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। वापस रिपीट कर देता हूं जिन्होंने नहीं सुनी हो। करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत तात रे सिल पर परत निशान। इसका क्या मतलब होता है? इस दोहे का अर्थ है कि निरंतर अभ्यास करने से कोई भी अकुशल व्यक्ति कुशल बन सकता है। मतलब कोई ऐसा व्यक्ति भी जिसको कोई नॉलेज ना हो, जिसको कोई जानकारी ना हो, जिसको कुछ पता ना हो, वो व्यक्ति भी कुशल बन सकता है। पर उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसको निरंतर प्रयास करना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा। इसीलिए कवि ने जो दूसरी लाइन है उसमें कुएं की उस रस्सी का उदाहरण दिया है जिस पर बाल्टी को बांधकर कुएं से पानी निकाला जाता है। बार बार पानी भरने के कारण वह रस्सी कुएं के किनारे पर बने पत्थर पर घिसती रहती है बार बार घिसने के कारण वह कोमल रस्सी उस पत्थर पर निशान डाल देती है, क्योंकि पानी भरने की प्रक्रिया बार बार दोहराई जाती है, इसलिए वह रस्सी पत्थर निशान डालने में सफल हो जाती है, पत्थर पर निशान डालने में सफल रहती है। तो जिस तरीके से वो रस्सी पत्थर पर निशान डालने में सफल रही, उसी तरीके से आप लोग भी अगर निरंतर प्रयास करते रहोगे, रेगुलरली काम करते रहोगे, अपने ऊपर कम वर्क करते रहोगे, मेरे साथ लगे रहोगे, जैसे मैं आपके साथ लगा रहता हूँ, उसी तरीके से जब आप भी खुद के ऊपर मेहनत करोगे तो सफलता डेफिनेटली मिलेगी। ठीक, चलिए तो आज के सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। एक इम्पॉर्टेंट सेशन होने वाला है आज का, और जो जो चैप्टर्स हम लोग आज के सेशन में कवर अप करने वाले हैं वो मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी लिस्ट आउट कर दिए थे। आज हम लोग करेंगे पार्लियामेंट्री सिस्टम, आज हम लोग करेंगे फेडरल सिस्टम, आज हम लोग करेंगे प्रेसिडेंट, आज हम लोग करेंगे वाइस प्रेसिडेंट, आज हम लोग करेंगे prime minister, council of minister और कैबिनेट कमिटीज। तो मेरा तो टारगेट रहेगा कि आज सिर्फ और सिर्फ वन एंड हाफ आवर के अंदर ही, डेढ़ घंटे के अंदर मैं आपको सारी चीज़ें कवर अप करा दूं। और आपका एक ही टारगेट रहना चाहिए कि जब तक मैं आप, आप लोगों के साथ लगा हुआ हूं, आप लोग भी शिद्दत से, देखो भाई बहुत सिंपल बात है, एग्ज़ाम क्रैक करना है, मेरे साथ जुड़े हुए हो तो उस शिद्दत से लगे भी रहो, घिसना बहुत ज़रूरी है। तो अपनी अपनी m lakshmikant खोल लो और अपनी अपनी m lakshmikant का जो सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वाला चैप्टर है, पार्लियामेंट्री सिस्टम, सबसे पहले आप उसको घुमा लो। कोई बहुत लंबा बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा चैप्टर है, तो जल्दी ही कवर अप हो जाएगा पार्लियामेंट्री सिस्टम वाला चैप्टर। तो उसको ओपन करके उसको घुमा लो, ठीक है, घुमा लिया, चलो शाबाश। हाँ भाई, पार्लियामेंट्री सिस्टम, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बात करते हैं तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में हमें जिक्र देखने को मिल जाता है। और पार्लियामेंट्री सिस्टम हमारे देश में दोनों ही जगहों पर है, सेंटर में भी और स्टेट में भी। सेंटर में भी पार्लियामेंट्री सिस्टम है और स्टेट्स में भी पार्लियामेंट्री सिस्टम है। कैसे? अब भाई ये तो आप नेचुरली एक्सपीरियंस कर ही रहे हो, ठीक। आर्टिकल नंबर 74 और आर्टिकल नंबर 75 इस पार्लियामेंट्री सिस्टम से डील करते हैं।
ठीक। और पैरेलली आर्टिकल नंबर 163 और आर्टिकल नंबर 164, आर्टिकल 163 और आर्टिकल 164 बात करते हैं कि भाई स्टेट के अंदर किस तरीके से पार्लियामेंट्री सिस्टम को वर्क कराना है, पार्लियामेंट्री सिस्टम किस तरीके से होना चाहिए। तो ये आपको सबसे पहले चार आर्टिकल अपने दिमाग में रखने हैं, आर्टिकल 74, आर्टिकल 75, आर्टिकल 163 और आर्टिकल 164। देखो, प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के बारे में अगर हम लोग बात करें, it is one in which the executive is not responsible to the legislature for its policies and acts. Generally parliamentary system में क्या होता है कि गवर्नमेंट या एग्जीक्यूटिव्स लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, they are not responsible to legislatures अपनी पॉलिसीज के लिए, अपने एक्ट्स के लिए। मतलब उनको एक कॉन्स्टिट्यूशनल इंडिपेंडेंस मिलती है कि भाई लेजिस्लेचर अलग से काम करेगा और बाकी सब चीजें अलग से काम करेंगी। अब जो हमारी जो मॉडर्न डेमोक्रेटिक सिस्टम है ना, उसको हम लोग दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल। और ये हम लोग कर सकते हैं कि भाई मेजर मकसद क्या है कि जो ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट हैं वो आपस में किस तरीके से रिलेटिव रखते हैं, किस तरीके से रिलेशन रखते हैं। तो मतलब कोई अगर आपसे पूछे कि भाई प्रेसिडेंशियल जो हमारा सिस्टम है और जो हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम है या जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, उनके बीच में अगर एक डिफरेंस बताना हो तो बहुत सिंपल चीज़ है कि हम ये देखेंगे कि भाई वहां पे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच में कैसा रिलेशन है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि भाई पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वो सिस्टम है जहां पर executive is, is responsible to the legislator for its policies and acts, और प्रेसिडेंशियल सिस्टम में it is one which the executive is not responsible. ठीक, प्रेसिडेंशियल में रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, पार्लियामेंट्री में रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम लोग कैबिनेट सिस्टम के नाम से जानते हैं, कैबिनेट गवर्नमेंट के नाम से भी जानते हैं। तो इसका एक और नाम है क्या, कैबिनेट सिस्टम या कैबिनेट गवर्नमेंट के नाम से हम लोग जानते हैं। या इसका हमने एक, याद है आपको पिछली, पिछली क्लास में एक और मैंने आपको नाम बताया था, Westminster model of government. It is also known as Westminster model of government, जो कि ब्रिटेन, जापान, कनाडा और इंडिया के अंदर भी चल रहा है। अगर हम लोग बात करें प्रेसिडेंशियल सिस्टम की तो वो चलता है यूएसए, ब्राजील, रशिया, श्रीलंका ऐसे देशों के अंदर।
तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के कुछ हम लोगों ने नाम पढ़े हैं, जैसे वेस्टमिनिस्टर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जैसे cabinet form of government. Parliamentary system को इसीलिए हम लोग रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं कि भाई it is a kind of a responsible government. ठीक, क्यों? क्योंकि भाई कैबिनेट जो कि रियल एग्जीक्यूटिव है वो अकाउंटेबल है किसके प्रति? पार्लियामेंट के प्रति। अगर हम लोग ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल या पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स की माने तो प्राइम मिनिस्टर को हम लोग बोलते हैं प्राइमस इंटर पेयर्स, मतलब first among equal. Who is the prime minister? He is the first among equals, he is the primus inter pares. अगर कैबिनेट के बारे में बात करें तो उनके उस कैबिनेट के अंदर भी जो सबसे टॉप पे बैठे हुए हैं वो हमारे प्रधानमंत्री हैं। और प्रधानमंत्री के पास जो पावर होती है, जो पोजीशन होती है, वो आज की डेट में सबसे इंपॉर्टेंट डोमिनेंट रोल प्ले करती है किसी भी देश के पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के अंदर, जहां पर हम लोगों को एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलती है। ठीक, तो चलो यहां पे ना एक काम करते हैं, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के फीचर्स समझते हैं। भाई पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर दो तरीके के हेड होंगे, एक रियल हेड, एक एग्जीक्यूटिव हेड। जल्दी से अब लिखते जाना। हमारे देश के रियल एग्जीक्यूटिव कौन है? Who is the real executive, जिसको हम लोग बोलते हैं डी फैक्टो एग्जीक्यूटिव, कौन कहलाते हैं? Who is the de facto executive कौन है? प्रधानमंत्री, prime minister, de facto executive. And who is the de jure executive या टाइटुलर एग्जीक्यूटिव, बस नाम के लिए एग्जीक्यूटिव है, नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है, वो कौन है हमारे देश के अंदर? प्रेसिडेंट है। तो जब भी कोई पूछे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का पहला फीचर, भाई यहां पर नॉमिनल भी होते हैं, यहां पे रियल भी होते हैं। दूसरा, मेजॉरिटी पार्टी का रूल होता है। अब वो मेजॉरिटी कैसे ही बने? अब मेजॉरिटी पार्टी का रूल मतलब कि भाई हमारे देश में जो सरकारें बनती हैं वो उन्हीं की बनती हैं जिनके पास लोकसभा के अंदर मेजॉरिटी होती है, औरों की नहीं बनेगी। इसके साथ साथ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। हमारे देश का जो आर्टिकल नंबर 75 है, आर्टिकल 75 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, वो खुद कहता है कि council of ministers are collectively responsible to the Lok Sabha, to the house of the people. इसी चीज को हम लोग बोलते हैं कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी।
क्या कहते हैं? Collective responsibility, that is known as collective responsibility. सब सब लोग कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल हैं। ठीक, एक बात बताओ, अगर हमारे council of ministers collectively parliament के प्रति रिस्पॉन्सिबल हैं, तो अगर कोई आपसे मान लो सवाल पूछता है कि ये इंडिविजुअली किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होंगे, तो क्या आंसर दोगे आप लोग? जल्दी बताओ। और जिन्होंने अभी तक वो लाइक वाला बटन नहीं दबाया हो तो प्लीज दबा देना। हम्म, प्रेसिडेंट के प्रति, मतलब प्रेसिडेंट के प्रति हमारे देश में जो जितने भी हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, अगर उनको इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बात करें, so they are responsible to the president of India. चौथा फीचर आता है पॉलिटिकल होमोजेनिटी। यूजुअली जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जो मेंबर्स होते हैं ना, वो सबके सब सेम ही पार्टी से बिलोंग करते हैं, और नहीं बिलोंग करते तो वो हमारे बोलते हैं ना गठबंधन बन जाता है हमारे देश में, तो वो गठबंधन बना लेते हैं। दूसरा, हमारे देश का सिस्टम ऐसा है कि यहाँ पे होती है डबल मेंबरशिप, मतलब जो लोग एग्जीक्यूटिव का पार्ट है वो लोग हमारे देश में लेजिस्लेचर का भी पार्ट है। जो हमारे देश में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो हमारे देश के अंदर दोनों हाउस में से किसी भी हाउस के मेंबर हो सकते हैं, आइदर इन लोकसभा और इन राज्यसभा। नाउ गाइस, एक छोटा सा और आप लोगों के लिए सवाल, मैं बीच बीच में आपसे सवाल पूछता जाऊंगा। क्या हमारे देश में कोई व्यक्ति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बन सकता है बिना पार्लियामेंट का मेंबर हुए? बन सकता है क्या? बन सकता है या नहीं बन सकता? जल्दी बताओ। बन सकता है, yes, but for six months. For six months, सिर्फ और सिर्फ छह महीने के लिए। याद रखना, अगर ये सवाल आ जाता है तो आपको लिखना है कि बन सकता है। ठीक, चलिए मूविंग ऑन। इसके बाद आता है leadership of prime minister. Council of minister के लीडर के रूप में या लीडर ऑफ पार्लियामेंट के रूप में या leader of party in power के रूप में prime minister important role play करते हैं। ठीक, इसके साथ साथ डिसोल्यूशन ऑफ लोअर हाउस।
Dissolution of lower house, अगर लोअर हाउस को डिसॉल्व कर दिया, if the lower house have been dissolved by the president on the recommendation of prime minister, तो क्या होगा? इसका मतलब ये है कि पूरा का पूरा जो सिस्टम है, जो लेजिस्लेचर है, उसको वापस से इलेक्शन के अंदर जाना पड़ेगा। That is one of the important feature. Now secrecy, ministers operate on the principle of secrecy of procedure. Now आपने सुना होगा ना, जो ओथ ली जाती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स द्वारा, वो उसके साथ एक और ओथ लेते हैं जिसको बोलते हैं ओथ ऑफ सीक्रेसी, है ना। तो उस ओथ ऑफ सीक्रेसी को यहाँ पर जिक्र किया गया है। हमारे देश में भी ओथ ऑफ सीक्रेसी दिलाई जाती है। It is administered by the president. ना इसी के पैरेलली अगर हम लोग प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट के बारे में बात करें, तो भाई प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट में क्या होगी, तो इमेजिन करो कि जैसे किस तरीके से यूएस में चलता है, वहाँ पे बस एक ही एग्जीक्यूटिव है। President is both head of the state and head of the government also, and executive is not responsible to the legislature. वहाँ पे बिल्कुल एक सेपरेशन ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो पूरी तरीके से वर्क करता है। वहाँ पे यूएस में जो प्रेसिडेंट होते हैं या उनके जो सेक्रेटरीज होते हैं, they are not responsible to the Congress. President house of representatives को या लोअर, जो लोअर हाउस है कांग्रेस का, उसको डिसॉल्व भी नहीं कर सकते हैं। और वहाँ पे doctrine of separation of power बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है। So what are the merits of parliamentary system? Parliamentary system के अंदर लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच में एक अच्छी खासी रिलेशनशिप रहती है, हार्मनी रहती है, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है। यहाँ पे बिल्कुल भी डेस्पोटिज्म नहीं होता है, ठीक। एक ऑल्टरनेट गवर्नमेंट हमेशा रेडी होती है, जो पार्टी हार जाती है, माइनॉरिटी पार्टी होती है, उसके पास ऑलरेडी होता है कौन क्या क्या बनेगा, और रिप्रेजेंटेशन अच्छा खासा होता है, ठीक। ऐसा एक ग्रुप बनता है जिसके अंदर जो मिनिस्टर्स हैं वो अलग अलग रीजन के होते हैं। डीमेरिट्स भी है पार्लियामेंट्री सिस्टम की कि भाई एक बोलते हैं ना अनस्टेबल गवर्नमेंट हो सकती है, कभी मान लो मेजोरिटी नहीं आई तो उसका प्रॉब्लम। यहाँ पे हर पाँच साल में चीज़ें बदल जाती हैं तो कोई पॉलिसी की कॉन्टिन्यूटी नहीं होती है। कैबिनेट यहाँ पर सुप्रीम हो जाती है और सेपरेशन ऑफ पावर यहाँ पर होता नहीं है, चेक एंड बैलेंस वर्क करता है, तो उसको पॉजिटिव में भी लेंगे एक तरह से और उसको एक तरीके से नेगेटिव में भी ले सकते हैं, ठीक। इसके साथ साथ इसके बाद जो अगला पेज है उसके अंदर आपको एक चार्ट दिख रहा होगा comparing parliamentary and presidential system, दिख रहा है सबको 12.6।
सबको दिख रहा है वो वाला चार्ट? जल्दी बताओ। उसके ऊपर का पेज फोल्ड कर लेना और उसको रीड आउट जल्दी से, एक एक इन अ ग्लैंस रीड आउट करो, ग्लैंस में रीड आउट करो, मतलब बस अपने दिमाग में उसकी फोटो क्लिक करने की कोशिश करो। करा फोटो वोटो क्लिक करी? चलो एक बात बताओ, बैकग्राउंड म्यूजिक अगर चलाऊं हल्का सा तो अच्छा लगेगा तुम लोगों को? नींद तो नहीं आएगी? हैं? मैं सोचा तो थोड़ा सा एक बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा लगेगा आप लोगों को, शायद थोड़ा सा फोकस बैठेगा आप लोगों का। क्या नहीं लगाऊं? मतलब लगाऊं कि नहीं लगाऊं ये बताओ, अच्छा है कि नहीं है? अच्छा नो म्यूजिक, चलो कुछ लोग नो बोल रहे हैं तो इसे हटा देते हैं, कोई बात नहीं। चलो ध्यान से सुनो, तो ऊपर आपने देख लिया एट अ ग्लांस, अपने अगले पेज पे आ जाओ, फेडरल सिस्टम, फेडरल सिस्टम पे आ जाओ। आ गए सब लोग फेडरल सिस्टम पे? ये वाला सिस्टम अपना पूरा हो गया। फेडरल सिस्टम पे आ जाते हैं कि भाई फेडरल सिस्टम असलियत में काम कैसे करता है। नो, फेडरेशन क्या होता है, फेडरेशन का क्या मतलब होता है, what do you mean by federation? मैंने आपको बताया था कि फेडरेशन का मतलब होता है डिवीजन ऑफ पावर, कि जो ताकतें हैं वो डिवाइड हो गई हैं, ताकतों का डिवीजन हो गया है। और ये ताकतों का डिवीजन, डिवीजन ऑफ पावर किस किस के बीच में हुआ है? सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में। जब ये ताकतों का डिवीजन हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं फेडरल गवर्नमेंट या फेडरेशन, उसी चीज को बोला जाता है, फेडरल सिस्टम उसी चीज को बोला जाता है जहां पर हम लोग डिवीजन ऑफ पावर करते हैं। अब दोस्तों क्या होता है ना, फेडरेशन, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपने आप को the United States of America is the ideal federation के नाम से उसने अपने आप को मशहूर कर दिया पूरी दुनिया में। वो लोग बिलीव करते हैं कि भाई हमारा ही फेडरेशन बस फेडरेशन है, दूसरों का फेडरेशन तो बस नाम का फेडरेशन है। वे भूल जाते हैं कि भाई इंडिया वो देश है जिस देश के अंदर फेडरेशन तब से है जब तुम्हारा देश के अंदर पेड़ पौधे हुआ करते थे, इंसान थे भी नहीं।
तो इसीलिए हम लोगों ने फेडरेशन को दो तरीके से डिवाइड कर दिया। पहला तरीका जिसको बोलते हैं coming together federation. Coming together federation मतलब कुछ इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं, अलग-अलग स्टेट्स हैं, उन्होंने सोचा है कि भाई अगर हम एक साथ आ जाएंगे then we will become more powerful, हम और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे, हम और ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे। और यहाँ पर जो छोटी-छोटी अलग-अलग स्टेट्स एकदम ऐसे मिलजुल के आई हैं ना, जुड़ के आई हैं, तो वो जो स्टेट्स आई हैं उनके पास एक अलग सा अधिकार भी होता है कि वो जब चाहें अलग भी हो सकते हैं, because those states are autonomous, इसलिए उसे बोलते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशन। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जैसे ऑस्ट्रेलिया, जैसे स्विट्जरलैंड। तो यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड इसी चीज़ के एग्जाम्पल हैं। ठीक, अब एक सवाल का जवाब दो। In coming together kind of federation, states enjoy more autonomy as compared to holding together kind of federation. True or false? मतलब जो कमिंग टुगेदर फेडरेशन है वहाँ पे स्टेट्स ज़्यादा पावर एंजॉय करते हैं। अगर ये एक स्टेटमेंट आ जाएगी तो आप क्या लिखोगे? ट्रू लिखोगे कि फॉल्स लिखोगे कि क्या लिखोगे बताओ? ट्रू लिखोगे, है ना भाई, कि सही बात है सर, ऐसा ही होता है नो। दूसरा जो टाइप ऑफ फेडरेशन है जिसको हम बोलते हैं होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन, इसका मतलब है कि भाई देश एक है, उन्होंने देश के अंदर खुद ही हम लोगों ने डिवाइड कर दिए हैं बेटर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट बना दिए हैं, बट असलियत में सब एक ही हैं। तो powers generally titled towards central authority, centre की तरफ ज़्यादा शिफ्टेड होती हैं because union is the main thing. तो उसको बोलते हैं हम लोग होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन। जैसे होता है इंडिया में, जैसे होता है स्पेन में, जैसे होता है बेल्जियम में। ठीक, अब एक बात बताओ, एक और सवाल का जवाब दो। In holding together federation powers are generally tilted towards union government, ये ट्रू है कि फॉल्स है? जो पावर होगी होल्डिंग टुगेदर वाले में वो यूनियन गवर्नमेंट की तरफ ज्यादा शिफ्टेड होगी, ट्रू है ना? चलो गुड। हाँ भाई, अब बात करते हैं, एक बारी जनरल ले लेते हैं कि होता क्या है। आपके जो चैप्टर नंबर है उसके अंदर कुछ एक टेबल नंबर 13.1 बनी होगी, comparing the features of federal and unitary government, बनी है? हाँ बताओ यार जल्दी से, ऊपर वाला पेज फोल्ड कर दो इसका भी।
चलो जल्दी रिवाइज करते हैं। फेडरल गवर्नमेंट में डुअल गवर्नमेंट होगी, मतलब एक सेंटर में एक स्टेट में। यूनिटरी गवर्नमेंट में सिंगल गवर्नमेंट होती है, एक नेशनल गवर्नमेंट होती है, वही काम करती है। फेडरल गवर्नमेंट में क्योंकि भाई आपको एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है, आपको एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है कि भाई साहब यूनियन के पास क्या पावर है, स्टेट के पास क्या पावर है, तो इसीलिए आपके पास एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। It is very important that you should have a written constitution. Division of power होता है नेशनल और रीजनल के बीच में, ठीक। और क्योंकि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है और फेडरल गवर्नमेंट को अच्छे से चलाना है, तो कॉन्स्टिट्यूशन इज ऑल्सो सुप्रीम, कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन की बात मानी जाएगी, तभी तो वो डिवीजन सफल हो पाएगा। इसी के पैरेलली अगर आप यूनिटरी गवर्नमेंट के अंदर देखोगे तो यहाँ पर भाई सिंगल गवर्नमेंट होगी, तो कुछ देशों में यहाँ पर रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है और कुछ देशों में अनरिटन भी है, मतलब नहीं भी लिखा गया। डिवीजन ऑफ पावर तो यहाँ पर है ही नहीं, क्योंकि अगर डिवीजन ऑफ पावर हो जाता तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट ना हो जाती। कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर सुप्रीम हो भी सकता है और सुप्रीम नहीं भी हो सकता है। जैसे मान लो ब्रिटेन के अंदर सुप्रीम नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन, जापान के अंदर है। नो फेडरल गवर्नमेंट में क्योंकि आपने डिवीजन ऑफ पावर किया है, संविधान यहाँ पर बहुत रिजिड होता है। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज रिजिड, ठीक है, हम लोग अमेंड कर सकते हैं बट फिर भी बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन को तो हम लोग नहीं छेड़ सकते हैं ना, वी कैन नॉट, uh, छेड़ जा, छेड़ द, uh, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन, तो रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है। अब बाकी जगहों पर जहाँ यूनिटरी गवर्नमेंट है वहाँ पे रिजिड हो या फ्लेक्सिबल हो, वो उस देश के ऊपर डिपेंड करता है। सिमिलरली इंडिपेंडेंट जुडिशरी होती है फेडरल गवर्नमेंट में, और यूनिटरी गवर्नमेंट में जुडिशरी इंडिपेंडेंट हो या ना हो वो डिपेंड करता है उस देश के सिस्टम के ऊपर। फेडरल गवर्नमेंट में बाई कैमरल लेजिस्लेचर होता है अक्सर, बाई कैमरलिज्म, बाई कैमरल लेजिस्लेशन का मतलब यहाँ पर अक्सर दो हाउसेज होते हैं, एक हाउस ऑफ द पीपल, एक हाउस ऑफ द स्टेट्स। और अगर यूनिटरी गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो लेजिस्लेचर बाई कैमरल भी हो सकता है और यूनिकैमरल भी हो सकता है। बाई कैमरल जैसा ब्रिटेन में है, यूनिटरी कैमरल मतलब जैसा कि भाई साहब चाइना के अंदर है। तो ऐसे यहां पर कोई भी चीज हो सकती है ना। फेडरलिज्म इन इंडिया, ये ध्यान से सुनना जो अभी मैं बोल रहा हूं, इसमें से काफी सी चीजें हो सकता है कि आपको बुक में ना मिले। इंडियन फेडरेशन के बारे में बात करें ना, तो India is a federal system, सब लोग जानते हैं। पर हमारे देश को बड़े-बड़े पॉलिटिकल एनालिस्ट क्या कहते हैं कि भाई we are quasi federal. Quasi मतलब होता है सेमी, ये देश ना सेमी फेडरल है, ठीक। This nation is a semi federal nation.
मतलब वो कहते हैं कि भाई इस देश के पास ना प्योर फेडरल नहीं है, बिकॉज ये कभी भी किसी भी समय पर यूनिटरी भी शिफ्ट मार सकता है। और हमारे संविधान का अगर आप आर्टिकल नंबर 1 खोलोगे, आर्टिकल नंबर 1 हम लोग, मैं आपको पहले ही लेक्चर नंबर 1 के अंदर पढ़ा चुका हूं। अगर हम लोग आर्टिकल नंबर 1 खोलते हैं, 1 खोलते हैं, तो उसमें लिखा हुआ है India that is Bharat shall be union of state. क्या कहीं फेडरेशन शब्द हमारे संविधान ने एक्सप्लिसिटली मेंशन किया है? एक्सप्लिसिटली कहीं लिखा हुआ है कि नहीं भाई हम तो फेडरेशन है? कहीं लिखा है? नहीं लिखा है, कहीं पर भी नहीं लिखा है that we are the federation of state. No. तो वर्ड फेडरेशन हमारे संविधान में नहीं लिखा है, ठीक, याद रखना। चलो बात बताओ, which is not mentioned in the Indian constitution? Provincial autonomy, Hindi, secularism या फेडरेशन? इन चारों में से कौन सा शब्द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है? Provincial autonomy, Hindi, secularism, federation. Federation. अब ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कभी-कभार जब पेपर में सवाल आता है तो बहुत सारे बच्चे वहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं and they are not able to get, क्योंकि वहां पे उनको लगता है नहीं भाई इंडिया तो फेडरल कंट्री है, कहीं ना कहीं तो फेडरेशन शब्द लिखा होगा। कभी-कभार हम जानते हुए भी, चीज़ें आते हुए भी हम लोग गलत कराते हैं, ठीक। अब भाई हमारे देश के अंदर जो पूरा पूरा फेडरेशन सिस्टम है ना दोस्तों, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से हम लोगों ने इंस्पायर होके लिया है। आपको याद होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 का प्यार भरा नाम बता दो मुझे जल्दी से, प्यार से क्या कहते हैं उसको, प्यार से क्या कहते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को? अरे जल्दी से बताओ, इतनी देरी थोड़ी लगती है। मॉडर्न इंडिया में पढ़ा है ना, पढ़ा है ना मॉडर्न इंडिया में, क्या कहते हैं उसको? उसको बोलते हैं, यस, उसको बोलते हैं Montagu Chelmsford reform, that is known as Montagu Chelmsford, ठीक, that is known as Montagu Chelmsford reform. Now अब मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में पावर सेपरेट कर दी सेंटर और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के बीच में। बेसिकली ये डायआर्की और बाइकैमरलिज्म के लिए फेमस है। तो बोला कि भाई federal government two level of government होगी, पॉलिटिकल पावर शेयर्ड होंगी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लॉज होंगे सेंटर और स्टेट्स में, कॉन्स्टिट्यूशन, अ, को और ज़्यादा कोडिफाई कर दिया गया और ज़्यादा रिजिड कर दिया गया।
और अगर आप देखो तो हमारे देश के लिए भाई साहब फेडरेशन ही ठीक है। क्यों भाई? एक तो साइज देखो इस देश का कितना बड़ा है, और अब पॉपुलेशन देख लो। पॉपुलेशन के मामले में तो हम दूसरा प्लेनेट बना सकते हैं आज की डेट में। वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट पॉपुलेशन है हमारी। कितनी हो गई हमारी पॉपुलेशन? कितनी हो गई इंडिया की पॉपुलेशन करेंटली? न्यूज़ में था ना, 1.43 बिलियन, 1.43 बिलियन लोग इस देश के अंदर रहते हैं। 143 करोड़, सोचो। और हमारे देश की सोशल कल्चरल डाइवर्सिटी को इमेजिन करो, ऐसा खतरनाक डाइवर्स नेशन है हमारा। हर 10 किलोमीटर बाद भाषा बदल जाती है। मैं यहाँ दिल्ली से चलूँ, ठीक, गाजियाबाद में भाषा चेंज हो जाएगी, फिर हापुड़ में हो जाएगी, ठीक है, दादरी पे हो जाएगी, मेरठ में, मुजफ्फरनगर में, सहारनपुर में, वहाँ से उत्तराखंड में अलग हो जाएगी। इधर से दूसरी साइड चलूँगा तो इधर नोएडा में भाषा बदल जाएगी, फिर नोएडा के बाद अलीगढ़, बनारस, सॉरी अलीगढ़, फिर अपने यहाँ पे वृंदावन, फिर आगरा, भाषा बदलती चली जाएगी। इधर चलूँगा तो इधर हरियाणा में भाषा बदल जाएगी भाई साहब, बिल्कुल पंजाब की तरफ भाषा बदल जाएगी। ये तो थोड़ी सी दूर की बात है। हाँ भाई, बात अच्छी है कि हम सब लोग एक दूसरे की भाषा समझ जाते हैं। इंडियन फेडरेशन सिस्टम अगर देखा जाए ना, अगर कोई मान लो कोई आपसे पूछे कि भाई Indian federation system near by किस देश के, किस देश के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, तो क्या आंसर करोगे? क्या आंसर दोगे? आंसर होगा आपका कनाडा। यस, हम लोग दोस्तों कैनेडियन मॉडल के बहुत ज़्यादा नज़दीक है। कैनेडियन मॉडल अमेरिकन मॉडल से डिफरेंट है, और कनाडा के अंदर भी we have a very strong centre, centre बहुत स्ट्रांग है, ठीक, क्लियर। और हमारे देश के अंदर इंडियन यूनियन के अंदर हम लोगों ने गवर्नमेंट दो लेवल पे तो स्टैब्लिश करी, सेंटर और स्टेट में। Then we have schedule number 7, जिसमें तीन अलग अलग लिस्ट भी है, पावर भी लिखी है। भाई यूनियन लिस्ट के अंदर अलग कौन सी पावर है, स्टेट लिस्ट के अंदर अलग पावर है, कंकरेंट लिस्ट के अंदर अलग पावर है। फिर हमारा संविधान सुप्रीम है, भाई संविधान से ऊपर कुछ नहीं, we the people of India, हम लोगों ने अपना संविधान दिया है, उससे ऊपर कोई नहीं है। बेसिक स्ट्रक्चर है हमारा इनडिस्ट्रक्टेबल, वी आर इनडिस्ट्रक्टेबल। हमारे यहाँ कोई स्टेट अलग अलग नहीं हो सकती है।
State in India have no right to territorial integrity because of American states. नहीं हो आप, इंडियन स्टेट्स हो। We have separation of power, we have independent judiciary, but it is not it is not watertight. हमारे पास चेक एंड बैलेंस का भी प्रिंसिपल है, ठीक। पर हमारा देश कभी-कभी कभी-कभी यूनिटरी फीचर भी अपना लेता है। कब अपना लेता है भाई यूनिटरी फीचर? यूनिटरी फीचर अपनाता है नहीं, पहले वापस से पिछले वाले टॉपिक पे आ जाओ। देखो और भी चीजें हमारे देश में, जैसे वी हैव सिंगल सिटीजनशिप, ठीक, इमरजेंसी प्रोविजंस है हमारे पास, कोई स्टेट रिप्रेजेंटेशन के अंदर इक्वलिटी नहीं है राज्यसभा में अगर आप देखोगे। We have all India services, है ना, IAS, IPS, Indian forest service, ये ऑल इंडिया सर्विस है। फिर ऑडिट मशीनरी भी हमारे यहाँ इंटीग्रेटेड है, सीएजी सेंटर का भी करता है, सीएडी, सीएजी स्टेट्स का भी करता है। फिर हमारे यहाँ पे देखो गवर्नर का अपॉइंटमेंट जो है अगर आप देखोगे वो कौन करता है? It is appointed by the president. Election machinery भी हमारे यहाँ इंटीग्रेटेड है, ठीक। तो इस तरीके की चीज़ें हैं जो हमारे देश को फेडरल बनाती हैं। पर भाई हमारे देश में यूनिटरी फीचर्स भी हैं। यूनिटरी मतलब जहां पर centre government is very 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 strong, सारी की सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों में आ जाती है। कब कब भाई हमारा देश पहली बात तो फ्लेक्सिबल संविधान पे चलता है। फ्लेक्सिबल संविधान in terms of the system we are following, federal से यूनिटरी पे आ जाते हैं। जैसे शेड्यूल 7 में मैंने आपको बताया कि तीन लिस्ट हैं, यूनियन है, स्टेट है, कंकरेंट है। कंकरेंट लिस्ट पे कोई कानून बनाना है और बना दिया स्टेट और सेंटर ने, तो सेंटर वाला ही प्रिवेल करेगा, सेंटर का कानून ऊपर रहेगा। मैंने आपको बताया कि राज्यसभा के अंदर स्टेट्स की अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन है। उत्तर प्रदेश के बाद पास 31 सीट्स हैं, गोवा के पास बस एक सीट है, बताओ राज्यसभा में। तो स्टेट की रिप्रेजेंटेशन भी लोगों के आधार पर है। अगर आइडियल फेडरेशन होता हमारा देश तो सारी की सारी स्टेट्स को इक्वल नंबर ऑफ सीट मिलती, मिलती ना? खुद बताओ, अगर हमारा आइडियल फेडरेशन होता तो हर एक स्टेट के इक्वल नंबर ऑफ लोग बैठ जाते, पर नहीं, क्योंकि we are not ideal federation और हम लोग कमिंग टुगेदर फेडरेशन हैं, इसीलिए इस तरीके का हम लोगों ने अलग-अलग किया हुआ है।
हमारे एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर का पार्ट है। लोकसभा हमारे देश में पावरफुल है राज्यसभा से, मानते हो कि नहीं मानते हो? और जब लोकसभा पावर है राज्यसभा से तो it is more talking about unitary feature, federal feature नहीं। अगर फेडरेशन स्ट्रांग होता या वो फेडरल स्ट्रक्चर हमें इतना स्ट्रांग करना होता तो हम राज्यसभा को ज़्यादा पावर दे देते दोस्तों। फिर इमरजेंसी के दौरान सारी पावर हमारे यहाँ यूनियन गवर्नमेंट के पास आ जाती। ठीक, we have integrated judiciary. Governor की अपॉइंटमेंट सेंटर कर रहे हैं, मतलब प्रेसिडेंट कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि यूनियन एक चेक एंड बैलेंस रख रहा है स्टेट्स के साथ, और प्रेसिडेंट के पास एक पावर है कि स्टेट बिल के ऊपर वीटो कर सकते हैं, है ना। गवर्नर, गवर्नर के पास ऑप्शन होता है ना कि वो प्रेसिडेंट को भेज सकते हैं एक बिल, तो वो वाली चीज़ है। ठीक, अब इंडियन फेडरेशन के कुछ चैलेंजेस भी हैं, जैसे रीजनलिज्म एक चैलेंज है, एब्सेंस ऑफ फिस्कल फेडरलिज्म एक चैलेंज है, अमेंडमेंट पावर एक चैलेंज है। ठीक, ये सब जो है ये थोड़ा मेंस का पार्ट है। ठीक, तो these are the things you all know. Let us move on to one of your favourite topic. घुमा लो भाई, आ गया है समय खतरनाक खतरनाक चीज़ें घुमाने का। क्या घुमाओगे, क्या लिखा है आपके लिए? अब हम पढ़ेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट। ये वाला पोर्शन हो जाता है ना तो कॉन्फिडेंस आ जाता है, मतलब आज और कल में ये वाला पूरा निपटवा दूंगा तो आज आपको एक कॉन्फिडेंस आया, भाई प्रेसिडेंट हो गया, प्रेसिडेंट से एक सवाल पक्का है, एक सवाल पक्का है। सर हिंदी भी बोल दीजिए कांता जी, मेरे को ऐसा लग रहा था मैं अभी तक हिंदी ही बोल रहा हूँ। सेंटर स्टेट नहीं, अभी हम लोग प्रेसिडेंट करेंगे, प्रेसिडेंट करेंगे, कंप्लीट करेंगे पार्लियामेंट तक, फिर सेंटर स्टेट पढ़ाऊंगा। सेंटर स्टेट, मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि m lakshmikant में सेंटर स्टेट रिलेशन पहले नहीं देना चाहिए था, सीक्वेंस गलत है इनका, तो मैं अपने सीक्वेंस के हिसाब से पढ़ाऊंगा। भाई पहले पार्लियामेंट सिस्टम समझो, अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट समझो, तो ही तो सेंटर स्टेट रिलेशन समझ पाओगे। पहले फेडरेशन के अलग-अलग सिस्टम को समझो। सर पेज नंबर क्या है? भाई साहब देखो, पेज नंबर आपकी किताब के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी किताब में कौन सा है, पर मैंने आपको प्रेसिडेंट बता दिया। चैप्टर नंबर 17 पार्ट नंबर 3 सेंट्रल गवर्नमेंट खोल दो। ठीक, इतना तो कर ही सकते हो।
सर आपकी क्लास में मैंने हिंदी सीख लिया। <laughs> दैट्स गुड, मैंने भी सीख लिया। बाइलिंगुअल पढ़ाता पढ़ाता काफ़ी मेरे को हिंदी वाली चीज़ें आ गई हैं। That's a good thing. चलिए प्रेसिडेंट के बारे में बात करते हैं। ध्यान रखना, अभी जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ अपना फोकस बिल्कुल कर लेना, क्योंकि ये चैप्टर ना, अगर मुझे प्रायोरिटी में देखना हो ना तो पार्लियामेंट वाला चैप्टर अगर नंबर वन पे है ना तो नंबर टू पे प्रेसिडेंट है। आपको भी पता है एग्ज़ाम के लिए पूरी m lakshmikant में नंबर टू प्रायोरिटी इस चैप्टर की होनी चाहिए। शुरू करते हैं। द प्रेसिडेंट, आर्टिकल 52 से लेकर आर्टिकल 78 तक part number 5 of the Indian constitution के अंदर मेंशन आता है यूनियन एग्जीक्यूटिव का। जब भी हम लोग यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में बात करते हैं, whenever we talk about union executive, उसके अंदर आते हैं कौन-कौन? President, vice president, prime minister, council of minister and attorney general of India. कौन कौन? President, vice president, prime minister, council of minister and attorney general of India. कुछ भी भूल जाना, अटॉर्नी जनरल को मत भूलना, बहुत जरूरी आदमी है भाई। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के अंदर ये भाई साहब पब्लिक अथॉरिटी के अंदर नहीं आते हैं, पर यूनियन एग्जीक्यूटिव में ही आते हैं। पावर इनके पास इतनी बेहतरीन है, जब आगे मैं आपको बॉडीज भी पढ़ाऊंगा तो आपको पता लगेगा भाई कितनी बेहतरीन पावर है। जहां मन चाहे वहां घुस के बैठ जाए, जिस भी कोर्ट में जाए घुस के बैठ जाए। गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट, प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर सकते हैं ये। तो इस पूरे उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान आपको जो रखना है वो यही रखना है कि भाई अटॉर्नी जनरल का नाम मिस नहीं होना चाहिए तुमसे, ठीक। और गलती से अटॉर्नी जनरल की जगह अगर कुछ और घुसा, घुसा दिया यहाँ पर तो उसको भी देख लेना कि वो नहीं रखना है। Now president is the head of Indian state. हमारे देश के पहले नागरिक कौन है? Who is the India's first citizen? अगर कोई पूछता है who is the first citizen of India, जैसे यूएस में होता है ना concept the first man, the first lady, हमारे देश के फर्स्ट सिटीजन कौन है? President. Yes, president is the first citizen also.
ठीक, फर्स्ट सिटीजन है president. President of India Indian state के हेड हैं। He is the first citizen of India and he is the symbol of unity, integrity and solidarity of the nation. Line को अंडरलाइन कर लो क्योंकि यूपीएससी को ऐसे सवाल पूछना पसंद है, आज तक उन्होंने पूछे भी नहीं है, आज तक उन्होंने पूछे भी नहीं है that who is the symbol of, of symbol of unity, integrity and solidarity of the nation. Why? Because he is the head of the state ना भाई। आपके घर में कोई आता है तो who is the head? Father is the head और मदर इज द हेड। आप जिस भी परंपरा को बिलोंग करते हो तो he will always be the first citizen of your house. Aadhaar card, वो राशन कार्ड में सबसे ऊपर उन्हीं का ही नाम होगा। अब तो वैसे मदर का होने लगा है, good thing government of India is doing, है ना, है कि नहीं? बढ़िया काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं भारत सरकार? वुमेन एम्पावरमेंट। तो president is the is the symbol of unity, integrity and solidarity of the nation. हमारे देश में प्रेसिडेंट क्या होते हैं, चलो बताओ। President is appointed, elected, nominated या नन ऑफ द अबव? क्या होता है इस देश में, क्या होता है इंडिया में, क्या होता है, जल्दी बताओ। President is elected, we have elected president. हम लोगों ने प्रियम्बल पढ़ा था ना, प्रियम्बल में एक शब्द था जिसको प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड से हम लोग लिंक कर सकते हैं। कौन सा शब्द है वो? Which word it is? शाबाश शाबाश शाबाश, दैट वर्ड इज रिपब्लिक। हम इंडिया को रिपब्लिक मानते हैं, इसीलिए because the head of our country is elected. Now president is elected, पर खास बात यह है कि हमारे देश में प्रेसिडेंट इलेक्टेड नहीं है। हमारे यहाँ डायरेक्टली इलेक्ट नहीं होते हैं, हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं वो इलेक्ट करते हैं प्रेसिडेंट को। ठीक, अब प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए हम लोग एक ना इलेक्टोरल कोलाज बनाते हैं। इलेक्टोरल कोलाज का मतलब कि कौन-कौन लोग वोट करने के लिए एलिजिबल हैं। तो प्रेसिडेंट का इलेक्शन एक तो इनडायरेक्टली इलेक्टेड हो गया क्योंकि हमने जिनको चुना वो लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको तीन चीज़ें याद रखनी है, क्या क्या, कि भाई कौन-कौन प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का पार्ट होंगे।
पहला, elected members, elected members of both house, मतलब लोकसभा और राज्यसभा दोनों के elected members, elected members of state legislative assembly. अब याद रखना, सिर्फ state legislative assembly, state legislative council का यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं है, ठीक। और तीसरा, जो इलेक्टेड मेंबर हैं हमारे देश के लेजिस्लेटिव असेंबली जो यूनियन टेरिटरी के अंदर हैं, जैसे दिल्ली के अंदर है, पुडुचेरी के अंदर है, अभी तो बनी नहीं है, नहीं तो the union territory of union territory of JK के अंदर भी हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं इलेक्टोरल कोलाज। क्लियर है सबको? अब एक चीज ध्यान रखना, इलेक्टेड मेंबर्स सब जगह जो जिक्र आया है वो आया है इलेक्टेड मेंबर्स का। नो, हमारे संविधान में यूनिफॉर्मिटी ऑफ रिप्रेजेंटेशन की भी बात की गई है, क्योंकि देखो आपके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो कुछ नंबर ऑफ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे और उन्हीं नंबर ऑफ लोगों को रिप्रेजेंट करते हुए प्रेसिडेंशियल वोट के अंदर वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो जब वो उन्हीं नंबर ऑफ लोगों को लेकर कर रहे हैं तो वो इसीलिए हमारे देश के अंदर क्या होता है, जो टोटल नंबर ऑफ एमपीज हैं उनका जो वोट होगा सबका सेम होगा, सबके जो सबके वोटिंग नंबर्स होंगे सेम होंगे, क्योंकि सारे एमपी जो चुने जाएंगे वो सब इक्वल नंबर ऑफ लोगों को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी उसी हिसाब से डिफाइन होती है। पर जो एमएलएज होंगे उनके वोट्स डिफरेंट होंगे दूसरी स्टेट के एमएलए के, सेम स्टेट के तो सेम ही रहेंगे, दूसरी स्टेट के एमएलए के अलग होंगे, क्योंकि एक स्टेट का एमएलए कुछ जो नंबर ऑफ लोगों को अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली में रिप्रेजेंट कर रहा है वो सेम नहीं होगा जो दूसरी स्टेट का एमएलए उनकी लेजिस्लेटिव असेंबली में रिप्रेजेंट कर रहा है। इसीलिए एमएलए जो एक स्टेट के हैं उनके आपस में सेम रहेंगे, पर दूसरी स्टेट के एमएलए से अलग रहेंगे। और इसी तरीके से एमएलए का वोट और एमपी का वोट भी डिफरेंट डिफरेंट रहता है। अब ये डिफरेंट डिफरेंट किस हिसाब से रहता है, आपके पेज पे दो फॉर्मूले लिखे हुए हैं। पहला फॉर्मूला क्या कहता है, that the value of vote of MLA equals to total population of a state. भाई वो उस स्टेट के ही तो लेजिस्लेटिव असेंबली का एमएलए है, तो उस स्टेट के अंदर total population divided by total number of elected member of state legislative assembly, कितने लोगों में बांटना है, into one upon one thousand. Formula सबको दिख गया, उसके ऊपर सितारा लगा लो।
फॉर्मूला दिख गया, make it your highlight, highlight कर दो भाई साहब फॉर्मूले को, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दूसरा फॉर्मूला वैल्यू ऑफ एमपी। अब एमपी के वोट की वैल्यू के लिए क्या किया हम लोगों ने, जितने भी एमएलए हैं पूरे देश के अंदर अलग-अलग स्टेट के भी, उनकी सबकी वोट को मिला दिया, ऐड कर दिया, और फिर total number of elected member of parliament को डिवाइड कर दिया। तो ऐसे एमपी के एक वैल्यू की वोट अलग आ गई और एमएलए के वोट की वैल्यू अलग आ गई। इतना सबको समझ में आ गया? क्लियर है? क्लियर एवरीवन? जल्दी से लिख दो यार हाँ कि क्लियर है। क्लियर? चलो good. Presidential election proportional representation के आधार पर होते हैं by mean of single transferable vote और सीक्रेट बैलेट से यहां पर वोटिंग कराई जाती है। ठीक, कैसे होता है? प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। हाँ भाई, हर एक एमपी का और एमएलए का अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन है कि नहीं है? अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन हो रहा है ना, सबकी value of vote different different दिख रही है ना। देखो भाई यहाँ तो कमेंट करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ी, अ, बोलते हैं ना फॉर्मूला लिंक्ड चीज़ें हैं, तो मुझे पता होना चाहिए कि आपको ठीक सही समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो सब में प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन देखने को मिल रहा है, मिल रहा है। फिर यहाँ पर सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का क्या मतलब है? इसमें यह मतलब है कि what we believe, नीचे एक इलेक्टोरल कोटा का आपको फॉर्मूला दिख रहा होगा कि total number of valid votes polled divided by two plus one. Simply ये मेजॉरिटी प्लस वन का फॉर्मूला है कि आपको मेजॉरिटी प्लस वन लानी है तो आप प्रेसिडेंट बन जाओगे। अब मान लो दस लोग खड़े हो गए तो दस की वोटिंग हो गई और किसी का भी ये मेजॉरिटी नहीं आया, ठीक है, किसी की भी मेजॉरिटी नहीं आई, तो उस केस में क्या करोगे? सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, इसका मतलब जिसको सबसे कम वोट मिले होंगे उसका पर्चा उठाएंगे। लोगों को वोट करने के लिए जो पर्चा दिया गया होगा उसमें बोला होगा कि भाई दस के जो दस है ना उनको रैंक के हिसाब से करो कि नंबर वन ये है, नंबर टू ये है, नंबर थ्री ये है। उन्होंने नंबर वन पे जिसे किया होगा उसको कम वोट मिले, तो उसके नंबर वन वाले को हटाकर जिसने नंबर टू पे उन्होंने किया होगा उसको उनका वोट माना जाएगा, फिर बांट दिया जाएगा नौ में।
अब मान लो तो भी नहीं हो रहा है तो नौवे वाले का उठाएंगे पर्चा जिसमें नौवे वाले को फर्स्ट लिखा होगा, उन्होंने सेकंड पे किसको लिखा है उसको वोट बांट देंगे। और अगर मान लो सेकंड पे दसवें वाले का नंबर था तो फिर उसमें थर्ड वाले को देख के बांट देंगे। ऐसे करके जब तक ये जो इलेक्टोरल कोटा है, total number of valid votes polled divided by two plus one, ये अचीव नहीं हो जाता, ये अचीव नहीं हो जाता तब तक करते रहेंगे। इसलिए बोलते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। और वोटिंग होती है सीक्रेट बैलेट में, मतलब डब्बा रख दिया जाता है और वहां पर आप लोग अपनी चीजें डाल सकते हो। Clear everyone? अब भाई प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में मान लो कोई गड़बड़ हो गई, कोई डाउट है, इलेक्शन ढंग से नहीं हुआ, तो उसका डिसीजन फाइनल कौन देखेगा? Who is the final authority? देखो भाई यहां आपको मुझे कुछ आंसर देने पड़ेंगे बहुत सारे। Who is the final authority? Final authority is Supreme Court. आपने इतना समय पॉलिटी में खर्च करते हो तुम लोग, अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे सौ सौ घंटे, मैं तुम्हें आठ नौ घंटे में करा रहा हूँ, तो थोड़ा तो इंटरेक्शन तुम्हें रखना पड़ेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करती है फाइनल चीज़ें, एक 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 स्टेटमेंट कवर करा दूंगा Indian polity पेपर में, ऐसे मक्खन हो जाएगी। गाइस याद रखो, if the election of a person as president is declared void by the Supreme Court, Supreme Court ने इलेक्शन को वॉइड डिक्लेयर कर दिया, मना कर दिया भाई ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन खत्म है, तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन से वो जो जब से डिक्लेयर किया उससे पहले प्रेसिडेंट ने जितने काम किए हैं वो इन्फोर्स रहेंगे, वो काम नगेट नहीं हो जाएंगे, याद रखना, उस काम की वैल्यू रहेगी। ये नहीं है कि वो काम नगेट हो जाएंगे, वो काम बंद हो जाएंगे, नहीं, उन कामों की वैल्यू रहेगी। ठीक, क्लियर? चलिए ना, यहां पर आ जाते हैं क्वालिफिकेशन ऑफ प्रेसिडेंट की तरफ। भाई प्रेसिडेंट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन है? भाई पहले तो भारतीय नागरिक होने चाहिए प्रेसिडेंट, थर्टी फाइव ईयर्स की उनकी एज होनी चाहिए, ठीक है। He should be qualified for election as a member of Lok Sabha, Lok Sabha के मेंबर होने के रूप में वो क्वालिफाई होने चाहिए। And he should not hold any office of profit. Now यहाँ पर ये जो क्वालिफिकेशन है इसमें अंडरलाइन कर लेना अगर आपने नहीं किया हो तो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है लोकसभा, लोकसभा, राज्यसभा नहीं, लोकसभा। यूपीएससी अगर सवाल बनाएगी यहाँ पे आपके लिए राज्यसभा घुसा देगी। छोटी छोटी चीजें हैं, बड़ा नंबर खो देती हैं।
ठीक, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होल्ड करेंगे। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या होता है? ये समझो किसी भी तरीके का दूसरा ऐसा पद होल्ड नहीं करेंगे जहां पर उनको लाभ हो। चाहे ज़्यादातर यहां पर जो लाभ की बात की गई है दैट इज इकोनॉमिक बेनिफिट, और यहां पर यूनियन या स्टेट गवर्नमेंट या किसी लोकल अथॉरिटी या पब्लिक अथॉरिटी किसी के अंडर भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं कर सकते। अब एक और चीज सुनो, president, vice president, governor, minister, इनको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं माना जाएगा। इसलिए अगर कोई मान लो प्रेसिडेंशियल पद पे है या वाइस प्रेसिडेंट के पद पे ऑलरेडी है, गवर्नर के पद पे है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर है, चाहे वो यूनियन के हो या स्टेट के हो, तो वो प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ सकते हैं। ठीक, तो वो उस समय पे क्वालिफाइड है। इन पदों को ये नहीं माना जाएगा कि ये जो पद है ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के अंदर है। ऑल्दो भाई जब बन जाओगे, मान लो चुन लिए गए प्रेसिडेंट, तो तो भाई आपको बंद करना ही पड़ेगा, है ना, मतलब तो तो छोड़ना ही पड़ेगा। ठीक है, तो उस केस में you need to leave it up. Now moving on, देखो प्रेसिडेंट का जो नॉमिनेशन भरने भी जाते हैं तो भी जोरों शोरों से जाना है भाई, है ना, ऐसा हल्का पद तो है नहीं। यहाँ तो लोकल चुनाव के में कोई लोकल चुनाव तो छोड़ो, कोई आर डब्ल्यू ए के लिए भी चुनाव लड़ने जाता है, वो भी बस सेक्रेटरी का तो बैंड बाजे से जाता है, बीस पच्चीस तीस लोग अपने पीछे लेकर। गलती से वो लोकल काउंसलर का चुनाव है, पंचायत का चुनाव है, तो देखा करो भाई हजूम जाता है पूरा साथ में। तो ऐसे ही भाई जब प्रेसिडेंट के नॉमिनेशंस की बात होती है तो इनको भी लगभग सौ लोगों का समर्थन चाहिए। कैसे? पचास तो प्रपोजर होना चाहिए, मतलब पचास लोग उनका नाम प्रपोज करें कि नहीं भाई ये व्यक्ति बढ़िया है, इस व्यक्ति को प्रेसिडेंट बनाना चाहिए। और जो बाकी जो और जो और अलग जो पचास लोग होंगे वो हाथ खड़ा करेंगे, नहीं नहीं भाई हम भी साथ में हैं, वी आर ऑल्सो सपोर्टिंग। पचास इलेक्टर्स और पचास सेकेंडर्स, इलेक्टर्स एज सेकेंडर्स होने चाहिए। अब ये देखो पचास प्रपोजर या पचास इलेक्टर्स जो है ना, ये वही हैं जो इलेक्टोरल कोलाज का पार्ट बना रहे हैं। दिस इज इम्पोर्टेंट है ना कि भाई नहीं समर्थन है। और हर एक कैंडिडेट को सिक्योरिटी डिपॉजिट करना पड़ेगा पंद्रह हजार रुपये का। ये क्यों किया? ये इसलिए किया क्योंकि भाई कोई बेफालतू में चुनाव न लड़ने पहुंच जाए। वैसे इनको लग रहा है कि पंद्रह हजार बहुत बड़ी रकम है, जो प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ेगा उसने पंद्रह हजार आगे पता नहीं क्या क्या, चलो छोड़ो, कोई सुन ले तो क्या बोलेगा। ठीक है, डिपॉजिट करना पड़ता है कितने का, पंद्रह हजार का। चलो आगे बढ़ते हैं। ओथ और अफर्मेशन ऑफ द प्रेसिडेंट, मैं बोल रहा हूँ ओथ एंड अफर्मेशन। प्रेसिडेंट जब जाएंगे तो उन्हें भी ओथ लेना पड़ता है। देखो भाई, ओथ बहुत ज़रूरी है, है ना, ओथ बहुत ज़रूरी है। ओथ से ये लगता है कि नहीं भाई बंदा सही काम करेगा, मतलब उसकी ना मोरालिटी जाग जाती है। हमारे देश में ओथ तो पता नहीं देखो कब से चल रही है, खुद सोचो। ओथ का सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो मैरिज एज अ इंस्टीट्यूशन है, है ना, कस्में वादे ही तो दिलाए जाते हैं, ठीक। तो ये ओथ वाला कॉन्सेप्ट शायद वहीं से ही आया होगा। और ओथ में इसीलिए क्या होता है, ओथ और अफर्मेशन ये दो अलग-अलग चीज़ें होती हैं, है ना। Guys, what is the difference between oath and affirmation? देखो अब क्या है, देखो भाई देश सेक्युलर है तो अलग-अलग भगवान हैं, कोई किसी के भी नाम लेकर ओथ ले सकता है। जैसे कसम खानी है तो जैसे भगवान की कसम खाते हैं, तो वो जब ऐसे कसम खाते हैं तो उसको ओथ बोलते हैं। और मान लो कोई व्यक्ति एथीस्ट है, है ना, if a person is an atheist, वो किसी, किसी भगवान को नहीं मानता, किसी को नहीं मानता, तो वो खुद से सेल्फ अफर्मेशन लेता है, मैं गलत नहीं करूँगा, मैं किसी को मानता नहीं हूँ, बट मैं अपनी एकदम अंतरात्मा से मैं सेल्फ प्रॉमिस कर रहा हूँ, ठीक है, I am doing self affirmation. तो वो व्यक्ति उसके बारे में बात करता है, ठीक। चलो, तो ओथ और अफर्मेशन में प्रेसिडेंट की ओथ आपके सामने लिखी हुई है। यहाँ पे तीन पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। प्रेसिडेंट को ओथ कौन दिलाता है? Chief justice of India, CJI president को ओथ दिलाते हैं, ठीक है। और सीजेआई को ओथ कौन दिलाता है? हाँ भाई, सीजेआई को ओथ कौन दिलाते हैं? अगर सीजेआई बन गए तो उन्हें भी तो ओथ लेनी पड़ेगी, उन्हें ओथ कौन दिलाएगा? प्रेसिडेंट। तो दोनों आपस में एक दूसरे की ओथ दिलाते हैं। अगर मान लो प्रेसिडेंशियल ओथ दिला रहे हैं सीजेआई और सीजेआई नहीं है, सीजेआई इज एब्सेंट, उस केस में जो भी सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के वो ओथ दिलाएंगे, ठीक। मान लो किसी भी सिचुएशन में वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बन गए तो उन्हें भी वापस से ओथ लेनी पड़ेगी as a president. Presidential oath में आपको तीन पॉइंट दिख रहे हैं, वन टू थ्री दिख रहे हैं सबको, वन टू थ्री पॉइंट। इसमें पॉइंट नंबर टू आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो बात करता है कि प्रेसिडेंट इज दी पापड़ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। क्या है? पापड़ है। पापड़ मतलब PPD, he is the preserver, he is the protector, he is the defender of the constitution.
आई बात समझ में? He is the PPD of the constitution. वो प्रिजर्वर हैं, वो प्रोटेक्टर हैं, वो डिफेंडर हैं हमारे संविधान के। ठीक, क्लियर, गुड। नो आगे बढ़ते हैं। Condition of president's office, he should not be a member of either house of parliament और हाउस ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर। वही कि भाई प्रेसिडेंट बन गए तो और कुछ होल्ड नहीं करोगे, कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं करोगे। उनको विदाउट पेमेंट उनको ऑफिशियल रेजिडेंस राष्ट्रपति भवन दिया जाता है। उनको एमोलमेंट्स, अलाउंसेस, प्रिविलेज दिए जाते हैं that may be determined by the parliament. Now this is a very important point. Fourth point पे सर्कल लगा लो। प्रेसिडेंट को जो भी एमोलमेंट्स दिए जाते हैं, जो भी अलाउंसेस दिए जाते हैं, जितनी भी प्रिविलेजेस दी जाती हैं, वो कौन डिसाइड करता है? वो पार्लियामेंट डिसाइड करता है। और जब उनका ऑफिस का कार्यालय चल रहा है, कार्य कर रहे हैं वो, उनका बोलते हैं ना कार्य सीमा चल रही है, उस दौरान उनके ना एमोल्यूमेंट्स ना अलाउंसेस किसी में भी छेड़छाड़ नहीं की जा सकती है। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। टर्म इम्पीचमेंट एंड वैकेंसी। हम लोग अब जिस टॉपिक पे जा रहे हैं वो है टर्म इम्पीचमेंट एंड वैकेंसी। पर उससे दो मिनट रुकना, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलो, टर्म इम्पीचमेंट एंड वैकेंसी के ऊप-, जस्ट ऊपर एक पैराग्राफ है, पैराग्राफ इंपॉर्टेंट, मैं उस पैराग्राफ को पढ़ता हूँ, पूरा पैराग्राफ जरूरी है आपके लिए। उस पैराग्राफ को मार्क करके उसके ऊपर स्टार लगा लेना। The president is entitled to number of privileges and immunity. उनको पर्सनल इम्यूनिटी मिलती है from legal liabilities for his official acts. अगर वो अपने ऑफिस में कोई भी ऐसा काम कर देते हैं जो कि मान लो गलत है, तो उनके पास, उनके ऊपर कोई लीगल लायबिलिटी नहीं होगी। उनके टर्म में उनके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकती हैं।
सोचो, उनके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग हो ही नहीं सकती। He can not be arrested और इम्प्रिजन्ड। हाउएवर, अगर कोई सिविल प्रोसीडिंग उनके खिलाफ है, अभिषेक राज प्रेसिडेंट वाला चैप्टर हम लोग टर्म्स इंपीचमेंट एंड वैकेंसी के बिल्कुल ऊपर वाले पैराग्राफ पे हैं। अगर उनके खिलाफ कोई सिविल प्रोसीडिंग चालू हो गई तो उस दौरान उनको दो महीने का प्रायर नोटिस दिया जाएगा। ठीक, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रहेगा जो अभी मैंने आपको बताया है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया है बिकॉज रिसेंटली राहुल गांधी जी के खिलाफ जो डिफेमेशन का केस आया ना, उससे जितनी भी प्रिविलेजेस थी ये कि भाई क्रिमिनल प्रोसीडिंग किसके साथ हो सकती है, सिविल किसके साथ हो सकती है, ये इसलिए मैंने आपको हाईलाइट करके बताया है। This is the reason this has become important. ठीक, नो प्रेसिडेंशियल ऑफिस के टर्म के बारे में बात करते हैं। प्रेसिडेंट अपना ऑफिस से कभी भी रिज़ाइन कर सकते हैं दोस्त लोग, और जब भी उनको रेजिग्नेशन देना हो तो वो देंगे वाइस प्रेसिडेंट को। अब यहाँ पे देखो, ध्यान रखो, ओथ दिला रहे हैं सीजीआई। ओथ कौन दिला रहा है? ओथ दिला रहे हैं सीजीआई, और रेजिग्नेशन ले रहे हैं वाइस प्रेसिडेंट। ठीक, प्रेसिडेंट को उनके पद से हटाया भी जा सकता है, और जब प्रेसिडेंट हटाए जाते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं impeachment, I M P E A C H M E N T. पूरे भारतीय संविधान के अंदर ये जो इम्पीचमेंट वाला जो शब्द है ना दोस्तों, ये कहीं और इस्तेमाल हुआ ही नहीं है सिवाय प्रेसिडेंशियल इम्पीचमेंट के, the process of removal of Indian president. देखो, प्रेसिडेंट का जो टर्म है ना, वो वैसे होता है नॉर्मली फाइव इयर्स का, और प्रेसिडेंट का पद कभी हमारे देश में खाली नहीं होता है, याद रखना। प्रेसिडेंट का मान लो इलेक्शन भी हो रहा हो, जब तक प्रेसिडेंट ओथ नहीं ले लेते, जब तक प्रीवियस जो प्रेसिडेंट होते हैं वो उस समय तक भी प्रेसिडेंट के पद पे बैठे रहते हैं, उस दिन तक भी, उस घड़ी तक भी, क्योंकि प्रेसिडेंट हमारे देश के हेड हैं। ये बिल्कुल राजा की तरह है कि कोई भी प्रजा बगैर राजा नहीं रह सकती, इसलिए हमारे देश के अंदर भी जो प्रेसिडेंट हैं उनके बिना वो पद नहीं हो सकता। ठीक, हमारे देश में एक व्यक्ति प्रेसिडेंट कितनी बार बन सकता है?
कितनी बार बन सकते हैं हमारे देश में प्रेसिडेंट? हाँ जी, इनफाइनाइट टाइम, जितनी बार चाहो उतनी बार बनो। It's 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 unlimited, sky is the limit. ठीक। अब भाई प्रेसिडेंशियल इंपीचमेंट कैसे होती है भाई साहब, ये टेक्निकल भी है और ये याद करने वाला भी है कि प्रेसिडेंशियल इंपीचमेंट कैसे होती है ना। ध्यान रखो छोटी छोटी चीज। President can be remove from office only for violation of constitution. Do remember this. इनको सिर्फ तभी हटाया जा सकता है जब इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन किया हो। He has violated the constitution. ठीक। अब इंपीचमेंट के चार्ज लगाए जाएंगे और वो दोनों में से किसी भी हमारे सदन में, चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा हो, दोनों में कहीं पर भी इंपीचमेंट का प्रोसेस चालू हो सकता है। It is easy. अब ध्यान रखो, जब भी इंपीचमेंट का प्रोसेस चालू होगा उस दौरान जिस भी हाउस में चालू होगा उस हाउस के एक चौथाई मेंबर को, one fourth of the members को चौदह दिन का नोटिस देना पड़, मतलब one fourth of the member sign करेंगे कि भाई हमने ये इंपीचमेंट लेकर आ रहे हैं प्रेसिडेंट का, वन फोर्थ मेंबर, एक चौथाई मेंबर उस हाउस के, और फिर चौदह दिन का नोटिस दिया जाएगा प्रेसिडेंट को, उनको बताने के लिए कि भाई साहब आपके खिलाफ इंपीचमेंट प्रोसेस चालू हुआ है। अब भाई जिस हाउस के अंदर वो चौदह दिन का इंपीचमेंट प्रोसेस चालू हुआ है उसी हाउस के अंदर जब वो पेश किया जाएगा, ये सबसे कठिन है हमारे संविधान में कि टू थर्ड, दो तिहाई जो मेंबर होंगे उस हाउस के, जो टोटल मेंबर होंगे उस हाउस के, उनकी दो तिहाई जो है, two third of the majority, वो पास करेगी, two third of the majority, और उसी के बाद दूसरे हाउस में जाएगा। अब देखो फर्स्ट हाउस में प्रेसिडेंट के पास कोई अधिकार नहीं है कि वो अपना पक्ष रख सकें, क्योंकि यहां पे आपको समझ में आ रहा है एज अ कोर्ट बिहेव कर रहा है हमारा parliament. Parliament is behaving like a court. Judicial power of the Indian parliament के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। पर जब दूसरे हाउस में जाएगा, जिसको भी दो तिहाई से ही पास करवाना है, उस समय पर प्रेसिडेंट चाहे तो वो अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, he have right to appear.
और अगर दूसरे हाउस ने भी पास कर दिया तो उस समय पर मान लिया जाएगा that president is removed from his office. ये मान लिया जाएगा कि भाई president is removed from his office. आ गया समझ में? अब ये जो मैंने आपको इंपीचमेंट प्रोसेस समझाया, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ना पार्लियामेंट रोल प्ले कर रहा है, ओनली टू हाउसेस, लोकसभा, राज्यसभा। और एक और खास बात है, लोकसभा राज्यसभा के सारे मेंबर पार्ट प्ले कर रहे हैं। मेंबर मतलब चाहे वो इलेक्टेड मेंबर हो या वो नॉमिनेटेड मेंबर हो। अब यहां से हमें एक चीज समझ में आती है, ध्यान से सुनना। जब, जब हमारे प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो रहे थे उस दौरान कौन-कौन पार्टिसिपेट कर रहा था? Elected member of Lok Sabha and Rajya Sabha, है ना। पर जब इंपीचमेंट हो रहा है तो नॉमिनेटेड मेंबर और इलेक्टेड मेंबर दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जब इलेक्शन हो रहे थे तो elected member of state legislative assembly, चाहे वो स्टेट की हो या यूटी के हो, वो भी पार्टिसिपेट कर रहे थे, बट उनका कोई रोल नहीं है जब प्रेसिडेंट के खिलाफ इंपीचमेंट चल रहा है। ये चीज आप सबको समझ में आई? Tappu, the answer is no. No. इतना पॉइंट सबको समझ में आ गया? ठीक है, चलो गुड। चलो जल्दी से एक बात बताओ, अभी मैं एक, मैं एक इमोजी डालूंगा, जल्दी से वो वाला इमोजी डालो। अ, कौन सा वाला इमोजी डालें, देखते हैं कौन कौन जग रहा है। अ, ये वाला इमोजी डालते हैं, चलो। हम्म, है तुम लोगों के पास ये वाला इमोजी, विनर कप वाला? सो रहे हो कि जाग रहे हो? है ट्रॉफी वाला? क्या बात है, दैट्स गुड, दैट्स गुड।
ये तो बढ़िया है फिर, ठीक। Now guys, vacancy of the president पे आगे बढ़ो कि भाई प्रेसिडेंट का ऑफिस पे वेकेंट कब रह सकता है। वो तब रहेगा जब उनका पाँच साल ख़त्म हो जाए, या वो रिज़ाइन कर जाए, या उनको इम्पीच कर दिया जाए, या उनकी डेथ हो जाए, या उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। जब भी वैकेंसी होगी, सिटिंग प्रेसिडेंट तब तक रहेंगे जब तक नए प्रेसिडेंट नहीं आ जाते। और जैसे ही मान लो किसी केस के अंदर सिटिंग प्रेसिडेंट की डेथ हो गई, वैकेंसी हो गई, तो मतलब डेथ हो गई तो आप एकदम तो चुनाव नहीं करा पाओगे, है ना, आप एकदम चुनाव कैसे कराओगे? तो वाइस प्रेसिडेंट उस समय पर प्रेसिडेंट का रोल अदा करेंगे, उसी समय पर वो ओथ ले लेंगे, उनको भी ओथ सीजीआई कराएंगे और वो उस समय प्रेसिडेंट के पद पे बैठ जाएंगे। ठीक। पर ये तभी होगा जब वेकेंट हो, जब वेकेंट हो जाएगी, ये तभी होगा जब डेथ हो जाएगी। अगर मान लो प्रेसिडेंट हैं और इलेक्शन हो रहे हैं, वो, वो आगे रहेंगे तब तक जब तक कि नया प्रेसिडेंट नहीं आ जाता। ऐसा नहीं है कि उसके बीच में वाइस प्रेसिडेंट आ जाएंगे, नो। अब भाई जब वाइस, जब मान लो प्रेसिडेंट की डेथ हो गई या कुछ हो गया, ये आपको याद रखना है कि विद इन सिक्स मंथ्स, छः महीने के अंदर अंदर उनका चुनाव कराया जाना नेसेसरी है। It is necessary, it is compulsory कि छः महीने के अंदर अंदर उनका चुनाव कराया जाए। It is important and it is necessary, both, ज़रूरी भी है, नेसेसरी भी है। ठीक, क्लियर? नो, मान लो प्रेसिडेंट भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है, प्रेसिडेंट भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है, तो उस समय पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो रोल प्ले करेंगे, CJI will play that role. ठीक, और सीजीआई भी नहीं है तो सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। अब आप बोलोगे सर वो भी नहीं है, तो भाई इतने सारे होना ना होना पॉसिबल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की करंट स्ट्रेंथ कितनी हो गई है, कितनी हो गई है सुप्रीम कोर्ट की current strength? What is the current strength of Supreme Court? Interregnum मतलब होता है खाली समय, वो खाली समय नहीं रहेगा, इसीलिए तो हम लोग ये सब चीजें पढ़ रहे हैं। Thirty four, thirty four is now the strength of Supreme Court. तो भाई साहब ऐसा तो होगा नहीं ना कि इतने सारे लोग हैं ही नहीं, It is not possible. ठीक है, powers and function of the president पे आ जाओ जल्दी से। Powers and functions of the president जल्दी जल्दी करते हैं। हाँ भाई, एग्जीक्यूटिव पावर मैं पढ़ रहा हूँ, तुम लोग सुनना। Executive power, no simply executive का मतलब होता है when you have power to implement something, किसी की अपॉइंटमेंट करना, कुछ इम्प्लीमेंट करना, कुछ डिसीजन मेकिंग पावर, वो सारी की सारी पावर जो होती है ना, VP does not get opportunity. देखो भाई, सिंपल मैंने बोला, मान लो प्रेसिडेंट हैं, अपने पद पे बैठे हैं, नए प्रेसिडेंट के चुनाव हो रहे हैं, नया प्रेसिडेंट अभी आया नहीं है, पिछले प्रेसिडेंट के पाँच साल पूरे हो गए, प्रेसिडेंट के चुनाव हुए, तो ऐसा नहीं है कि पुराने प्रेसिडेंट अपना पद छोड़ देंगे, नहीं, वो तब तक रहेंगे जब तक कि नए वाला प्रेसिडेंट ओथ नहीं ले लेता। यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट को वो मौका नहीं मिलेगा, उनको मौका सिर्फ और सिर्फ तब मिलेगा जब प्रेसिडेंट की डेथ हो जाती है, किसी कारण से वो पद वेकेंट हो जाता है। इतनी सी चीज बोली मैंने, ठीक है, ठीक है। हाँ गाइस, एक छोटी सी चीज़ और बता रहा हूँ, ये जो मैं आपका कंप्लीट करा रहा हूँ ना, इसको आप चाहो तो पेपर से एक, एक हफ्ता पहले पूरा दिन बैठकर टू एक्स में सुन लोगे चार से पाँच घंटे में, और करना ज़रूर, बहुत काम आएगा, बढ़िया रिवीजन होगा, किताब दिमाग में छप जाएगी, छप, समझे? सुनो अब एग्जीक्यूटिव पावर सुनो। हाँ भाई, जितने भी काम किए जाते हैं भारत सरकार द्वारा वो सारे प्रेसिडेंट के नाम पे किए जाते हैं, ये इनकी एग्जीक्यूटिव पावर है। ये कोई रूल्स, कोई ऑर्डर स्पेसिफाई करके सामने रख सकते हैं, ये इनकी एक और पावर है। ये रूल्स बना सकते हैं for transaction of business of union government. C वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर सितारा लगा लेना। He can make rules for more convenient transaction of business of the union government. D वाला भी इंपॉर्टेंट है, he appoints the prime minister and other ministers है, ठीक है। प्रेसिडेंट अपॉइंटिंग अथॉरिटी है हमारे देश में। मैक्सिमम जितने भी संवैधानिक पद हैं, हाँ मैं इस सब की एक वीडियो बना दूंगा, टेंशन मत ले शुभम, ठीक। जितने भी संवैधानिक पद हैं उनमें ज़्यादातर हमारे प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। और ख़ास बात है, प्राइम मिनिस्टर तो तब तक के लिए ही रहते हैं जब तक प्रेसिडेंट का प्लेजर है, मतलब उनकी मर्जी है। प्लेजर का मतलब ये नहीं जब भी मन आएगा हटा देंगे, नहीं, वो देखेंगे कि भाई साहब मेजॉरिटी है कि नहीं, है ना, देखेंगे कि भाई मेजॉरिटी है कि नहीं, उसको देखेंगे। He appoints attorney general of India, उनके रेम्यूनरेशन भी यही डिसाइड करते हैं। और अटॉर्नी जनरल भी इन, जब तक इनका प्लेजर है तब तक के लिए ही पद होल्ड करता है। Controller auditor general, chief election commissioner, UPSC के member chairman, governor of the state, finance commission, so on, in body की भी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करते हैं। प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव्स के अंदर भी हेड का रोल निभाते हैं, इसीलिए वो जब चाहें जो चाहें वो इंफॉर्मेशन प्राइम मिनिस्टर से मांग सकते हैं। जब चाहे जो चाहे वो इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं। ठीक, उनके पास इतनी पावर है कि वो अपने डिसीजन के लिए प्राइम मिनिस्टर को वापस लौटा भी सकते हैं for reconsideration. He can appoint commission to investigate into conditions of SC, ST and backward classes. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आई वाला, इसके ऊपर भी स्टार लगा लेना। ये इसलिए स्टार लगवा रहा हूँ क्योंकि बाकी पॉइंट तो आप लोग जनरल याद रखते हो, ये वाले क्या होता है कभी कभार मिस कर जाते हैं। ठीक सर, अब तो ईसीआई का तो सीजीआई पीएम पोजीशन हो गया है ना मेरे दोस्त, वो उनकी सिलेक्शन कमेटी है, अपॉइंटमेंट अभी भी उन्हीं के पास है। चीज़ों में कंफ्यूज मत हो, सिलेक्शन मत कमेटी मतलब जो नाम भेजेंगे, ठीक है। He appoints inter state council to promote centre state and inter state cooperation. ये मैंने आपको अभी रिसेंटली क्वेश्चन में भी दिया था। और जिस, और ये डायरेक्टली यूटी के हेड तो होते ही हैं, और जिस एरिया को चाहें उस एरिया को शेड्यूल्ड एरिया घोषित कर सकते हैं। Very important point, last point very important, clear. He can declare any area as scheduled area and has power with respect to the administration of scheduled areas and tribal areas. अब इनकी लेजिस्लेटिव पावर पे आओ। प्रेसिडेंट पार्लियामेंट का भी इंटीग्रल पार्ट है, क्योंकि जब हम पार्लियामेंट के बारे में बात करते हैं तो पार्लियामेंट तीन चीज़ों से मिलकर बना है, प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा। प्रेसिडेंट, लोकसभा, राज्यसभा, इन तीनों से मिलकर बने हैं। तो वो सम्मन कर सकते हैं, प्रोरोग कर सकते हैं पार्लियामेंट को, इवन डिसॉल्व कर सकते हैं लोकसभा को। समन, प्रोरोग, इन सब का मतलब क्या होता है? देखो, प्रोरोग का मतलब होता है एक सेशन को अंत करना, जो हाउस का एक सेशन चल रहा है, जैसे अभी अभी रिसेंटली बजट सेशन गया, तो उस सेशन को ख़त्म कर सकते हैं। Prorogation implies the end of the sitting as well as end of the set, end of the session. जब हम उसी के पैरेलली डिसोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, डिसॉल्व का मतलब होता है कि हाउस को ही ख़त्म कर दिया, हाउस को ही ख़त्म कर दिया, ठीक। और when you talk about prorogation, उसका मतलब होता है termination of a session by a presidential order. Prorogation का बेसिक मतलब यही होता है कि सिटिंग और सेशन ख़त्म कर देना, ठीक। और समन का मतलब होता है कि भाई उनको इस चीज़ का ऑर्डर देते हैं। एक और चीज़ ये है कि जॉइंट सिटिंग जो होती है पार्लियामेंट के अंदर, जब कोई बिल अटक जाता है तो भी प्रेसिडेंट ही उसका आपको ऑर्डर देते हैं, ठीक है। दूसरा, ये पार्लियामेंट को एड्रेस करते हैं हर एक पहले सेशन के, जो भी जनरल इलेक्शन के बाद का पहला सेशन होता है उससे पहले, और हर एक साल के पहले सेशन से पहले। गाइज आपको याद है मैंने आपको एक टॉपिक दिया था motion of thanks, motion of thanks वो इसी के बाद होता है, ठीक। वो हाउस ऑफ पार्लियामेंट को मैसेज भेज सकते हैं अगर कोई बिल पेंडिंग है तो कि भाई जल्दी से पास करो। He can appoint any member of Lok Sabha to preside over its sitting when the offices of both Speaker and Deputy Speaker fall vacant. Speaker और डिप्यूटी स्पीकर का पद अगर कभी वैकेंट पड़ जाता है तो उस दौरान कौन बनेगा, वो भी प्रेसिडेंट ही उस व्यक्ति को अपॉइंट करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, वो पॉइंट है जो अभी पेपर में नहीं पूछा गया है, पूछा जा सकता है, इसलिए मार्क कर लेना। जो बारह लोग हैं राज्यसभा के, उनको नॉमिनेट भी यही करते हैं। अब दो एंग्लो इंडियन तो बचे नहीं है, नहीं तो पहले उनको भी यही करते थे। जो भी डिस्क्वालिफिकेशन होता है ना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, ठीक, the disqualification of member of parliament under representation of people act and under the constitution, वो यही डिसाइड करते हैं in consultation with election commission. ये पॉइंट याद रखना, ठीक, यही डिसाइड करते हैं। इनकी प्रायर परमिशन लेनी पड़ती है कुछ सर्टेन टाइप ऑफ बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए, जैसे मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए इनकी प्रायर रिकमेंडेशन की ज़रूरत है।
जब बिल प्रेसिडेंट के पास आता है तो इनके पास तीन ऑप्शन होते हैं, या तो वो उसको असेंट दे दें, या विदहोल्ड कर लें, या बिल को रिटर्न कर लें। ऐसे उनके पास पावर होती है। इवन अगर देखो ना, स्टेट लेजिस्लेचर का कोई बिल है जिसको गवर्नर ने प्रेसिडेंट के पास रखा है, तो तब भी इनके पास यही तीनों पावर। इनके पास एक और ख़तरनाक पावर है कि ये ऑर्डिनेंस भी प्रमलगेट कर सकते हैं। ही कैन प्रमलगेट ऑर्डिनेंस, उसको हम बोलते हैं ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। क्या कहते हैं? ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। वो भी हम लोग अभी आगे आने वाले चैप्टर में देखेंगे, आगे आने वाले पेजेस में देखेंगे। जो controller and auditor general, UPSC, finance commission की जो रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने रखी जाती हैं वो भी इन्हीं के द्वारा रखी जाती हैं। ठीक, तो these are the important things. Financial power भी है इनकी, जैसे मनी बिल है, इनके बिना रिकमेंडेशन के इंट्रोड्यूस नहीं होगा। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो बजट है हमारा, उसको रखने की जिम्मेदारी पार्लियामेंट के सामने इन्हीं की है। वो तो फाइनेंस मिनिस्टर इनके नाम पे रखते हैं, याद रखना, फाइनेंस मिनिस्टर इनके नाम पे रखते हैं। जो पावर है असलियत में वो प्रेसिडेंट के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि president causes to be lay before the parliament the annual financial statement. ठीक, कोई भी ग्रांट अगर चाहिए होता है तो वो बिना इनके रिकमेंडेशन के नहीं मिल सकता है। इवन हमारे देश का जो कॉन्टिजेंसी फंड है उसमें से पैसा निकाल कर भी यही दे सकते हैं। And he constitutes finance commission also. इनकी जुडिशियल पावर्स भी हैं। जुडिशियल पावर क्या क्या? जुडिशियल पावर देखो सबसे पहले कि जुडिशरी का जो पूरा स्ट्रक्चर है, ध्यान से सुनो, अरे सुन लो, डेज कितने भी रह गए हो, समय कितना भी रह गया हो, ध्यान नहीं भटकाना है, क्योंकि समय सोचकर कभी-कभी समय बर्बाद होने लगता है। तो जुडिशरी के अंदर जितनी भी अपॉइंटमेंट होती हैं चीफ जस्टिस की, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की, हाई कोर्ट की, यही करते हैं। इवन कभी कभार कुछ लॉ या फैक्ट पे ये खुद सुप्रीम कोर्ट की एडवाइस लेते हैं। और देखो खास बात है, अगर एडवाइस इन्होंने ले ली है तो दैट इज नॉट बाइंडिंग, वो बाइंडिंग नहीं होगी इनके ऊपर। ये एडवाइस तो ले सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से, पर इनके ऊपर वो बाइंडिंग नहीं होगी।
ठीक, इनके पास डिप्लोमेटिक पावर भी है। डिप्लोमेटिक पावर मतलब भाई दुनिया जहान में जितनी भी ट्रीटी होती हैं, एग्रीमेंट होते हैं, सब यही साइन करते हैं। और कहीं पे हमारे देश के इवन प्रधानमंत्री भी कहीं जाते हैं तो इन्हीं के नाम पे जाते हैं। जितने भी डिप्लोमेट, एम्बेसडर, हाई कमिश्नर जाते हैं, कुछ चीज़ें करते हैं, इन्हीं के ही बिहाफ पे करते हैं, because he is the head of the state. इनके पास मिलिट्री पावर भी है, because he is the supreme commander of our defence forces. He is the supreme commander, he is the top most person, he is the most powerful, इनसे ऊपर कोई नहीं। फिर इमरजेंसी के दौरान इनकी कुछ पावर आ जाती है, वो हम लोग इमरजेंसी वाले चैप्टर्स में आगे देखेंगे। नाउ वापस आ जाते हैं इनकी जुडिशियल पावर्स पे। गाइस जुडिशियल पावर पे वापस आ जाओ। जुडिशियल पावर में वो मैं मिस कर गया, मैंने एकदम एकदम आगे बढ़ा दिया चीफ जस्टिस के बाद। जुडिशियल पावर में उनके पास काफ़ी सारी पावर्स हैं। जैसे मान लो हमारे देश में कोई भी केस हुआ, किसी को सज़ा हुई, वो lower court, high court, supreme court तक पहुंच गया, वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और उसके बाद उसे सज़ा हो गई। इवन मान लो उस व्यक्ति को भाई साहब मृत्यु तक की सज़ा हो गई है, उस व्यक्ति को डेथ सेंटेंस हो गया है, तो भी फाइनली क्योंकि he is the head of the state and he have some judicial powers, हम बोलते हैं कि चेक एंड बैलेंस के लिए कि भाई जुडिशरी से मान लो कोई गलती हो गई हो, उसको कंप्लीट करने के लिए हम लोगों ने प्रेसिडेंट को ये पावर दी है, the pardoning power of president. तो पार्डन का मतलब होता है, ये पार्डनिंग पावर दोस्तों आर्टिकल 72 में लिखी हुई है। पार्डन का मतलब होता है किसी व्यक्ति को पूरी तरीके से माफ़ी दे देना, मतलब जो सेंटेंस उसको दिया हो, सेंटेंस का मतलब होता है कि कितने साल के लिए उसको सज़ा दी गई हो, और कन्विक्शन मतलब जो उसको और उसके साथ सज़ा दी गई हो, कंप्लीटली ख़त्म कर दी जाती है, पूर्ण तरीके से माफ़ी भी दे सकते हैं, ये उसे बोलते हैं पार्डन। दूसरा, ये चाहें तो उस व्यक्ति की जो सज़ा है उसको थोड़ी हल्की सज़ा में कन्वर्ट कर सकते हैं, फॉर्म ऑफ पनिशमेंट चेंज कर सकते हैं। जैसे किसी को मान लो डेथ सेंटेंस दिया है, उसको इम्प्रिजनमेंट की सज़ा दे दी, किसी को मृत्यु की सज़ा मिली है उसको कुछ कारावास की सज़ा दे दी। तो क्या हुआ कि उन्होंने पैटर्न बदल दिया, उन्होंने चेंज कर दिया है ना, पनिशमेंट का जो फॉर्म है उसे बदल दिया, उसको बोलते हैं कम्यूटेशन। अब याद रखना, कम्यूटेशन जो शब्द है वो आया है शब्द से जिसको हम बोलते हैं म्यूटेशन, म्यूटेट कर देना। फिर आता है शब्द रेमिशन। तो रेमिशन के अंदर क्या होता है, सेंटेंस को कम करना, और ये तभी होगा जब किसी को कोई कारावास का कोई समय दिया जाएगा ना, तो उसको कम कर देंगे, उसको बोलते हैं रेमिशन। रेस्पाइट का मतलब होता है अगर किसी को मान लो कोई बीमारी हो गई, कोई महिला प्रेग्नेंट हो गई, कोई व्यक्ति का मान लो जेल में कोई ऐसा हादसा हो गया कि उसके हाथ पैर टूट गए, तो ऐसी कुछ स्पेशल कंडीशन में भी उस व्यक्ति का सेंटेंस चेंज किया जा सकता है, उसको बोलते हैं रिस्पाइट, उसको कम सज़ा मिल सकती है। और अगर इन सब में से किसी पे प्रेसिडेंट मान लो फैसला ले रहे हैं और नहीं लिया है, और एक व्यक्ति का एग्जीक्यूशन का समय आ गया है, उसको मतलब फांसी पे चढ़ाने का उसका समय आ गया है, तो उस दौरान भी स्टे लगाया जा सकता है उसके एग्जीक्यूशन पे, ठीक है, उस दौरान भी स्टे लगाया जा सकता है उस व्यक्ति के एग्जीक्यूशन पे, तो उसको बोलते हैं रिप्राइव। तो सबको क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ये चीज़ याद रखना है, मैंने जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं ये प्रेसिडेंट किसी भी केस में ले सकते हैं, किसी भी मतलब चाहे वो डेथ सेंटेंस हो, चाहे वो कोर्ट मार्शल हो। कोर्ट मार्शल क्या होता है, आर्मी, आर्मी के अंदर रूल्स होते हैं, तो आर्मी के किसी भी व्यक्ति को नॉर्मल कोर्ट्स के अंदर उनको नहीं, आ, उनके खिलाफ ट्रायल हो सकता है। तो आर्मी की अलग से अपनी कोर्ट होती है, तो उसमें जो एक्शन लिए जाते हैं उन्हें कोर्ट मार्शल कहते हैं। तो मतलब किसी को कोर्ट मार्शल में सज़ा मिल गई है तो उसमें भी प्रेसिडेंट कोई भी एक्शन ले सकते हैं, और वो कोई भी पनिशमेंट या सेंटेंस तब यहाँ पर इन अपनी पावर का इस्तेमाल करेंगे जब वो यूनियन लॉ के खिलाफ हो। याद रखना, when they are against the union laws, not against the state laws, they are against the union laws. Clear everyone? Clear guys? चलो मूविंग ऑन। प्रेसिडेंट के पास कुछ वीटो पावर्स होती हैं। वीटो का मतलब यहाँ पर यह है कि जब प्रेसिडेंट के पास या प्रेसिडेंट के पास बिल आता है तो उस समय वो उस बिल का क्या कर रहे हैं, ठीक, क्योंकि उनके पास मैंने आपको बताया कि तीन ऑप्शन है, या तो बिल के ऊपर अपना असेंट दें, मतलब अपनी हामी दें, या बिल को हामी देने से मना कर दें, या बिल को रिटर्न कर दें, या बिल को अपनी बिल को जेब में रख लें, बिल को बिल के ऊपर बैठ जाए, ना उसमें हामी दे रहे हैं, ना उसमें ना कर रहे हैं, ना रिटर्न कर रहे हैं, बस उसको चुपचाप रखा हुआ है, ठीक। बस ये जो चुपचाप रखा हुआ है ना, हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है।
कि सबसे पहली होती है एब्सोल्यूट वीटो। एब्सोल्यूट वीटो का मतलब कि प्रेसिडेंट चाहे तो उस बिल को मना कर दें, रिजेक्ट कर दें। He has a rejection power. अब ये किन केसेस में करेंगे? जब एक प्राइवेट मेंबर बिल है ना। Who is private member? Private member मतलब जो व्यक्ति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का पार्ट नहीं है, कोई भी, ध्यान सुनना, कोई भी, चाहे वो मेजॉरिटी पार्टी से क्यों ना हो, वो अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का पार्ट नहीं है तो वो प्राइवेट मेंबर कहलाता है। ठीक है, दो तरीके से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को डिवाइड कर सकते हैं, private member, council of minister. तो अगर वो प्राइवेट मेंबर है, उसने कोई बिल पास किया है तो प्रेसिडेंट रिजेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई बिल सरकारी बिल है पर उस दौरान कैबिनेट ने रिजाइन कर दिया, तो उनके पास पावर है कि वो उस समय उस बिल को रिजेक्ट कर सकते हैं। ठीक, क्लियर? उसको बोलते हैं एब्सोल्यूट वीटो। उसको विदहोल्ड कर लेंगे, ठीक है, और उसको बस करके बैठ जाएंगे। दूसरा आता है सस्पेंसिव वीटो। देखो सस्पेंस का मतलब है कि भाई ना हाँ कर रहे हैं ना ना कर रहे हैं, क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया। मतलब उनके पास घुमा फिरा के लोकसभा राज्यसभा में पास हुआ, इतनी मेहनत मुशक्क़त के पास उनकी जेब में बिल आया, उन्होंने वापस भेज दिया। वापस भेजने का मतलब होता है कि वो कहना नहीं चाह रहे हैं, बस कुछ तो गड़बड़ है दया। ठीक, ये वाली थोड़ी सी स्थिति है। ठीक, तो उस वाली कंडीशन के अंदर सस्पेंसिव वीटो। ठीक है, अब ऐसा है कि भाई सब चीज़ों में सस्पेंसिव वीटो नहीं आता है कि भाई सब चीज़ों में रख कर बैठ गए। ठीक है, वीटो जैसे मनी बिल के केसेस में उनके पास नहीं होंगे। President can either give his assent to a money bill या उनको मना करना पड़ेगा, बट वो रिटर्न नहीं कर सकते। याद रखना, मनी बिल को वो ना रिटर्न नहीं कर सकते। नॉर्मली प्रेसिडेंट मनी बिल को अपना असेंट दे ही देते हैं नॉर्मली, वैसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं। क्यों दे देते हैं? क्योंकि भाई वो इंट्रोड्यूस भी उन्हीं के रिकमेंडेशन से हुआ होता है। लास्ट होता है भाई पॉकेट वीटो। जैसे कि नाम में आ रहा है कि जेब में रख के बैठ जाना, लिटरली जेब में रख के बैठ जाते हैं क्योंकि इसका कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। There is no time limit कि किस टाइम लिमिट तक प्रेसिडेंट इसको जेब में रख के भूल सकते हैं। प्रेसिडेंट जैल सिंह ने 1986 में इंडियन पोस्ट ऑफिस का एक बिल था, राजीव गांधी जी ने पास किया था कि सरकार चाहे तो किसी का भी खत पढ़ सकती है। सोचो, उसको जैल सिंह जी ने उस समय पर हमारी राइट टू प्रिवेसी प्रोटेक्ट करते हुए जेब में रख के भूल गए थे।
याद रखना कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल जो होते हैं ना हमारे, जितने भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल होते हैं, सस्पेंसिव वीटो में वो रिटर्न कर रहे हैं। जब वो रिटर्न करते हैं तो वही सस्पेंस है कि उन्होंने हाँ नहीं करी ना नहीं करी, बस वापस भेज दी। That is just suspensive veto समझ में आ गया, पॉकेट वीटो समझ में आ गया। कुछ चीज़ें याद रखना, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर प्रेसिडेंट को अपना असेंट देना ही पड़ता है, उसके अंदर किसी वीटो का कोई लेना देना नहीं होता है। दूसरा, मनी बिल के अंदर प्रेसिडेंट या तो एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे, मतलब एब्सोल्यूट वीटो का इस्तेमाल करेंगे या तो असेंट दे देंगे, हामी दे देंगे। पॉकेट वीटो या सस्पेंसिव वीटो नहीं करेंगे। ठीक, क्लियर दोस्तों? वैसे ना एक और वीटो होती है, उसे बोलते हैं क्वालिफाइड वीटो, वो हमारे देश में है नहीं। उसमें क्या होता है, अगर मान लो हायर मेजॉरिटी से लेजिस्लेचर ने पास कर दिया तो प्रेसिडेंट के वीटो को ओवरराइड कर दिया जाएगा। ठीक है, प्रेसिडेंट के प्रेसिडेंट को फिर उसमें हामी देनी ही पड़ेगी। ठीक, उसमें ये रिजेक्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं गाइज। अपना अगला टॉपिक है ordinance making power of the president. ठीक, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। चलो ये आज आपका लास्ट टॉपिक कर देता हूँ। प्रेसिडेंट थोड़ा लंबा हो गया पर इम्पोर्टेंट भी था। ठीक है, प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर समझ लो। ठीक, पाँच मिनट लगेंगे इसके अंदर। आर्टिकल नंबर 123, आर्टिकल 123 प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर के बारे में बात करता है। ना, ऑर्डिनेंस का मतलब है क्या भाई? देखो, कानून बनाएगा पार्लियामेंट, पर मान लो कभी पार्लियामेंट कानून बनाने के लिए दोनों हाउस का उस समय पर प्रेजेंट रहना ज़रूरी है, लोकसभा का भी राज्यसभा का। अब राज्यसभा तो परमानेंट हाउस है, राज्यसभा तो कॉन्टिन्यूअस हाउस है, पर लोकसभा तो नहीं है, उसको सेशन करने पड़ते हैं अलग अलग। अब मान लो लोकसभा सेशन में ही नहीं है, लोकसभा वहाँ पर है ही नहीं, ठीक, तो उस दौरान हमें मान लो कोई इंपॉर्टेंट लॉ पास करना है, कोई इंपॉर्टेंट कानून लाना है, तो उस पर्टिकुलर केस के अंदर, उस पर्टिकुलर केस के अंदर प्रेसिडेंट को यह पावर दी गई है कि प्रेसिडेंट लॉ मेकिंग कर सकते हैं। पर याद रखो वो उन्हीं चीज़ों पे लॉ मेक करेंगे जिन चीज़ों पे पार्लियामेंट कानून बना सकता है।
और सिर्फ तभी कर सकते हैं जब पार्लियामेंट का रिसेस है, जब पार्लियामेंट के दोनों हाउस इन सेशन नहीं है। ठीक, एक और चीज़ याद रखना कि ये जो ऑर्डिनेंसेस होते हैं ये थोड़े टेम्पररी लॉस होते हैं, परमानेंट नहीं होंगे, क्योंकि इनकी ना एक समय सीमा होती है कब तक के लिए एप्लीकेबल होंगे, क्योंकि उस समय सीमा के बाद पार्लियामेंट को उनको अपने तरीके से पास करना होता है। ठीक, क्लियर। एक और चीज़, प्रेसिडेंट ने मान लो कोई लॉ पास किया है ऑर्डिनेंस के रूप में, सुप्रीम कोर्ट भी सवाल कर सकती है, जुडिशियल रिव्यू डाल सकती है कि भाई लॉ मालाफाइडी बेसिस पे आया था। मालाफाइडी मतलब उन्होंने अपनी खुद की मर्जी से पर्सनल बेनिफिट के लिए अगर आया तो जुडिशियल रिव्यू की यहाँ पर प्रेजेंस है। याद रखना, जुडिशियल रिव्यू की प्रेजेंस है। ऑर्डिनेंस सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट पे होगा जिन पे पार्लियामेंट कानून बना सकता है। इसीलिए पार्लियामेंट जैसे कोई ऑर्डिनेंस कोई और फंडामेंटल राइट या बाकी सारे काम नहीं कर सकता है। ना ऑर्डिनेंस के लिए एक और चीज़ आप लोग याद रखोगे कि ऑर्डिनेंस जब आया, जब ऑर्डिनेंस आया तो उसको छः हफ्ते के अंदर अंदर, सिक्स वीक्स के अंदर अंदर दोनों हाउस द्वारा पास कराना पड़ेगा अगर उसको परमानेंट लॉ बनाना है, नहीं तो वो छः हफ्ते के बाद इनवैलिड हो जाएगा, वापस से ऑर्डिनेंस लाना पड़ेगा। अब यहां पर एक छोटा सा सवाल आता है कि मैक्सिमम टेन्योर ऑर्डिनेंस का कितना रह सकता है। तो संविधान कहता है कि दोनों हाउसेस अपने सेशन में, दो सेशन के बीच में मैक्सिमम गैप छः महीने का रख सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल मानो कि आखिरी दिन है लोकसभा का, सेशन खत्म हो गया दोपहर बारह बजे और उस दिन ऑर्डिनेंस ले आए, ठीक है। अब उसके बाद तो मैक्सिमम टाइम छः महीने बाद मिल सकती है लोकसभा, तो जब वो छः महीने बाद मिलेगी उसके बाद के छः हफ्ते का टाइम लग जाएगा जब तक वो वैलिड रहेगा। तो मैक्सिमम टाइम एक ऑर्डिनेंस इन प्रेजेंस रह सकता है वो है छः महीने प्लस छः week, six months plus six weeks. एक और चीज, ऑर्डिनेंस सिर्फ और सिर्फ on the advice of council of minister के ही आ सकता है। एक और चीज, ऑर्डिनेंस रेट्रोस्पेक्टिव भी हो सकता है, बताया था लॉज रेट्रोस्पेक्टिव भी हो सकते हैं, ठीक, रेट्रोस्पेक्टिव लॉज भी आ सकते हैं। अगर पार्लियामेंट कोई एक्शन नहीं लेता है, ऑर्डिनेंस छह हफ्तों बाद एक्सपायरी हो जाता है, खत्म हो जाता है, ठीक है, लैप्स हो जाता है, ठीक।
Clear? Done. पीछे एक, एक, एक बच्चा लिख रहा था presidential power over state legislature, आपने शायद ध्यान नहीं दिया, मैंने वो पीछे अभी करा दिया था, रेटिफाई कर सकता है, और ये भी बता दिया था कि वो उस समय भी पार्डनिंग इस, इन पावर का यूज़ करता है। ठीक है, उस समय आप मिस हो गए। इसके बाद आता है पार्डनिंग पावर, जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही एक्सप्लेन कर दी, कुछ भी नहीं छोड़ा। तो प्रेसिडेंट वाला चैप्टर डन। थोड़ा प्रेसिडेंट वाले चैप्टर में टाइम लग गया, बट कोई बात नहीं, आ, ये चैप्टर भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ये वाला चैप्टर हो जाता है ना तो क्या होता है, रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पुरानी डेट से चैप्टर हो जाता है तो क्या होता है, वाइस प्रेसिडेंट आसानी से हो जाएगा आपका विद इन विद इन मिनट्स, फिर आपका गवर्नर विद इन मिनट्स हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने मेन मेन चीज़ों की पूरी डेफिनेशंस अंडरस्टैंड कर ली, इसलिए इट वाज इम्पोर्टेंट। मुझे बहुत मज़ा आया आज फिर आप लोगों के साथ। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी मेरे साथ उतना ही मज़ा आया होगा। प्लीज़ लाइक करना, और अगर थोड़ा सा मेरे एफर्ट को आप सपोर्ट कर सकते हो तो अपने दोस्तों को बताना या शेयर करना, या अपने भाई बहनों को जो तैयारी कर रहे हैं उनको बताना इस सेशन के बारे में मत भूलना। This is my humble request. And इस चैनल पे आपके EPFO के लिए या आपकी और भी चीज़ों के लिए वीडियो डलती रहेंगी। मैं कुछ और चीज़ें के लिए भी वीडियो डालूँगा, उनको भी देखना और सपोर्ट करना। Thank you for joining. Good night everyone. Bye bye. Take care. Tata. See you.